हे दोस्तों, मैं Chirag एक ऑडियो के साथ। तो आज हम कवर कर रहे हैं TDS का सेवन्थ पार्ट। तो देखिए, इसमें मोस्टली TDS के सारे प्रोविजंस कवर करने की कोशिश करूंगा और जो टीसीएस का पार्ट है वो भी कवर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मैं वीडियो को ज़्यादा लेंथी नहीं करना चाहता, क्योंकि इसके बाद इसके एमसीक्यूज भी आएंगे, एडवांस टैक्स का पार्ट आएगा, ई फाइलिंग का पार्ट आएगा, फिर उसके एमसीक्यूज आएंगे। तो इसलिए मैं इसको शॉर्ट में ही कवर करूँगा, क्योंकि आपको पता है कि पिछली वीडियोज़ के जो भी प्रोविजंस थे वो भी ज़्यादा टिपिकल नहीं थे और इतने इंपॉर्टेंट भी नहीं है, मैंने आपको बता दिया। ठीक है, जो मैंने 194 एल बी, एल बी बी इस तरीके से जो भी सेक्शन कवर कराया वो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे। फिर भी आपको क्या करना है, ऊपर की हेडिंग याद रखनी है, उनकी TDS की रेट याद रखनी है। यहाँ पे तीन अपने टैक्स की रेट के सेक्शन बचे हुए हैं और अदर प्रोविजंस बचे हुए हैं TDS से रिलेटेड, फिर टीसीएस का पार्ट भी है। तो आज की वीडियो में यही कवर करने की पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले दे रखा है TDS on income from units section 196 B. तो इनकम फ्रॉम यूनिट्स की बात कर रहा है, तो कौन सी यूनिट की बात कर रहा है, सेक्शन 115 ए बी की यूनिट्स की बात कर रहा है। जनरली देखिए, जो ऑफशोर फंड होता है यानी ओवरसीज फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वो फॉरेन करेंसी में यूनिट परचेज करते हैं। अब जिनसे भी उन्होंने यूनिट परचेज करी वो क्या करेंगे, इनकम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, यानी वही इंटरेस्ट के फॉर्म में जनरली ये इनकम देंगे यूनिट्स को। आप यूनिट होल्डर हो, यानी जो ओवरसीज फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है वो यूनिट होल्डर है, उसको इनकम मिल रही है तो उस पर TDS कटेगा। तो सामने वाला पर्सन क्या करेगा, TDS काटेगा। लेकिन यहाँ पे एक लाइन ये भी आ गई नोट में कि since income on unit is exempt from first April 2003, इसलिए जो ये सेक्शन है वो सिर्फ किस पे एप्लीकेबल होगा कि आपने जो ये यूनिट खरीदी हुई है, आपने जो ये फॉरेन करेंसीज में यूनिट परचेज की है, जब आप उसको क्या करोगे, ट्रांसफर करोगे, तो उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का पार्ट आएगा। ठीक है, तो आपको जो इनकम हुई, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, उस पर TDS कट जाएगा। ठीक है, क्योंकि देखो इनकम ऑन यूनिट तो एग्जाम्प्ट है, तो बोल रहा है hence the section is applicable only in case of long term capital gain arising on transfer of such unit. तो इसमें देखिए क्या बोल रहा है, any person responsible for paying any income in respect of units refer to in section 115 A B और by way of long term capital gain arising from the transfer of such unit to an offshore fund. क्योंकि देखिए TDS की बात कर रहे हैं, लेकिन इस पर जनरली टैक्स रेट भी 10% ही होती है। अगर आप इसका प्रोविजन कवर करोगे सेक्शन 115 ए बी का, तो इसमें क्या बोलेगा, ऑफशोर फंड ने जो भी यूनिट खरीदी है उस पर जो इनकम होगी उस पर 10% टैक्स रेट लगेगी। इसके अलावा जब उसको बेचेगा और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा उस पर भी 10% टैक्स लगेगा। तो जब अभी प्रोविजन कवर करोगे आपको पता चल जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, उसकी जो इनकम है उस पर वैसे ही TDS कट गया, और जब वो क्या करेगा, अपनी ग्रॉस टोटल इनकम देखेगा तो उसके अकॉर्डिंग टैक्स लाइबिलिटी निकलेगी, तो उसकी उसको क्या कर मिल जाएगी, टैक्स क्रेडिट मिल जाएगी जो भी TDS पे हुआ है उसकी इनकम पर, क्योंकि ये तो शुरू में ही कट गया। कब कटा, at the time of payment और crediting the pay which is earlier, तो उसी वक्त कट गया। तो जब उसने ग्रॉस टोटल इनकम निकाली असेसमेंट ईयर के अकॉर्डिंग, उस पर जो भी टैक्स लाइबिलिटी बनी, टैक्स लाइबिलिटी में जो TDS क्रेडिट है वो मिल जाएगी। ठीक है, तो ये ज़्यादा टिपिकल नहीं है, ऊपर ऊपर के पॉइंट मैंने बताया रखना है। वैसे देखिए क्या बोला है, TDS on income from foreign currency bond और जीडीआर। देखिए जो फॉरेन करेंसी बॉन्ड या जीडीआर है वो कौन खरीदेगा, नॉन रेसिडेंट। इशू कौन करेगा, इंडियन कंपनी, क्योंकि इंडियन करेंसी को सॉरी इंडियन कंपनी को फॉरेन करेंसी चाहिए, तो foreign currency convertible bond issue करेगी, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट इशू करेगी। ठीक है, अब इशू करेगी तो आपको पता है कि जिसने खरीद रखे हैं उसको क्या चाहिए होगी, इस पर कुछ इनकम चाहिए होगी। तो ये कंपनी क्या करेगी, जैसे बॉन्ड इशू करे तो बॉन्ड पे क्या देगी, इंटरेस्ट देगी।
क्या देगी, इंटरेस्ट देगी। ये जो नॉन रेसिडेंट है जब इसको बेचेगा तो उस पर जनरली इसको क्या होगा, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा। क्या होगा, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा। तो जो पर्सन पे कर रहा है, जो पर्सन खरीद रहा है, आपको बताया कि नॉन रेसिडेंट बेचेगा तो जैसे ही बेचेगा और जो पर्सन खरीद रहा है वो जनरली क्या करेगा, TDS काटेगा। तो यहाँ पे बोल रहा है any person responsible for paying any income by way of interest और dividend in respect of bond और GDR refer to in section 115 AC और by way of long term capital gain arising from transfer of such bond और global depository receipt to a non resident. तो जैसे ही ये ट्रांसफर करेंगे और उस पर long term capital gain arise होगा, जिस भी कंपनी को अगर नॉन रेसिडेंट को ट्रांसफर किए हैं और कैपिटल गेन अराइज हुआ तो उस केस में क्या होगा, TDS काटा जाएगा। When tax shall be deducted at the time of payment और crediting the pay which is earlier, rate of TDS क्या है, 10% plus surcharge plus health and education cess हो गया। नोट में क्या बोल रहा है, tax shall not be deducted in respect of any dividend referred to in section 115 O. देखिए अगर कंपनी क्या करती है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे देती है जो कि 15% से होता है, तो उस केस में TDS कोई नहीं काटा जाएगा क्योंकि उस पर कंपनी ने ही डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे दिया है। तो जनरली उस केस में TDS आपकी इनकम पर नहीं काटा जाएगा या भी जो या जो भी नॉन रेसिडेंट है उसकी इनकम पर नहीं काटा जाएगा क्योंकि कंपनी ने उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे दिया है। फिर देखिए बोला है TDS on income of foreign institutional investor from securities. कह रहा है any person responsible for paying any income in respect of securities refer to in section 115 AD subsection 1.A to foreign institutional investor. देखिए तो इसमें भी सिंपल पार्टी आपको बताया कि जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है एफआईआई, वो जनरली क्या करेंगे, इंडियन कंपनी में बोलूँगा, बैंक हो गए, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी हो गई, जो भी लिस्टेड कंपनीज हो गई, उनके क्या खरीदेगी, सिक्योरिटीज, शेयर, डिबेंचर्स, बॉन्ड, इनकी बात कर सकते हैं। तो उस पर जनरली इन एफआईआई को क्या होगी, इनकम अराइज होगी। तो जो कंपनी है वो क्या करेगी, TDS काटेगी। कितना काटेगी, 20% plus surcharge plus health and education cess. कब काटेगी, at the time of payment और creating the pay which is earlier. ठीक है, नोट्स में लेकिन क्या बोल दिया, tax shall not be deducted from any capital gain arising from the transfer of security referred to in section 115 AD। तो टैक्स इस पे काटा नहीं जाएगा, payable to a foreign institutional investor. Tax shall not be deducted from any capital gain arising from transfer of securities payable to a foreign institutional investor. However, tax shall not be deducted in respect of any dividend referred to in section 115 O, जो कि मैंने बताया जिस पे डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स का पार्ट अप्लाई हो रहा है। आप देख सकते हैं कि एक तरीके से डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स लग गया तो वो एग्जेम्प्ट है 10 34, आपने एग्जेम्प्टेड इनकम में भी कवर किया होगा। तो ऐसी डिविडेंड की इनकम जो एग्जेम्प्ट है 10 34 में, इसी तरीके से म्यूचुअल फंड की यूनिट हो गई जो 10 35 में एग्जेम्प्ट है, तो उस पर भी जनरली क्या होगा, TDS का पार्ट नहीं कटेगा। और कैपिटल गेन पर भी TDS का पार्ट नहीं कटेगा कि जैसे ही ये जो यूनिट्स खरीदी थी, ये सिक्योरिटीज़ खरीदी थी, ये ट्रांसफ़र की गई है, तो इस पर जो भी इनकम है उस पर भी TDS का पार्ट नहीं कटेगा। ठीक है, अब अदर प्रोविजंस में देखिए, जैसे भी आप पढ़ रहे थे किसी किसी जगह पे at the time of payment और creating the payee which is earlier, किसी जगह मैंने लिखा, किसी जगह नहीं लिखा, लेकिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि किन किन पॉइंट में जनरली क्या है, at the time of credit of account of payee और date of payment which is earlier है, और डेट ऑफ पेमेंट, ये है और डेट ऑफ पेमेंट, या कब on the date of payment पे ही TDS काट दिया जाएगा, तब at the time of credit of account of payee नहीं देखा जाएगा। अगर ड्यू हुआ है तब TDS नहीं कटेगा, लेकिन पेमेंट हुआ है टू बैंक तब जाके TDS कटेगा on the date of payment. तो जनरली वो इन सेक्शन में, और इसमें क्या हो रहा है, जो डिडक्टर है जैसे ही वो क्या कर रहा है, सामने वाले पर्सन को क्रेडिट कर रहा है, उसका, उसका नाम लिख रहा है, तो वो TDS काटेगा टू TDS. जनरली इसकी बात कर रहा है, क्योंकि जब आप जनरल एंट्री करते हैं तो आपको पता है कि जो डिडक्टर है वो क्या करता है, एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट यही करता है, क्योंकि उसका खर्चा है। और आपको पता है कि जो पेई है, जिसको इनकम हो रही है, उसके लिए वो क्रेडिटर है, क्योंकि जो एक्सपेंस करने वाला है उसको क्या करना है, पे करना है इस पर्सन को, ठीक है। तो अगर पे कर दिया तो टू बैंक, नहीं करा तो पर्सन का नाम आ जाएगा और साथ में क्या आ जाएगा, जितना TDS काटा है वो आ जाएगा। फिर इस TDS को गवर्नमेंट में जमा करना पड़ता है, TDS टू बैंक आपको पता है, ठीक है। अगर डिडक्ट नहीं करा तो उस पर भी आपको पता है कि पेनल्टी का पार्ट है, इंटरेस्ट का पार्ट है। और TDS डिडक्ट करके जमा नहीं कराया, दो चीज़ें होती है, एक तो डिडक्ट करना जिसको काट दिया टू TDS, और याद रखना एक होता है TDS टू बैंक जिसको गवर्नमेंट में जमा कराना पड़ता है। तो गवर्नमेंट में अगर जमा नहीं कराया काटने के बाद तो उस पर भी इंटरेस्ट का पार्ट है। बल्कि देखिए TDS अगर डिडक्ट नहीं करा तो एक परसेंट पेनल्टी है, एक परसेंट इंटरेस्ट है पर मंथ, याद रख लेना, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। वैसे बोला अगर चलो TDS काट लिया, ये कर लिया, लेकिन TDS गवर्नमेंट में जमा नहीं कराया तो one point five percent per month interest है। 1.5% इसका मतलब क्या हो गया, अगर इंटू ट्वेल्व करोगे मंथ के अकॉर्डिंग तो 18% पर एनम हो गया, क्योंकि 1.5% पर मंथ है और ये भी 1% पर मंथ है, इंटू ट्वेल्व करोगे तो कितना होगा, 12% हो जाएगा। तो सामने वाला क्या करेगा, लीगली प्रोविजन को फॉलो करेगा और आपको बताए कि अगले महीने की 7 तारीख तक आपको जमा कराना पड़ता है, तो वो TDS काट के जमा ही कराएगा, नहीं तो 1.5% इंटरेस्ट लग जाएगा, ठीक है। और आपको पता है कि जब मार्च का होता है, मार्च के एंड का, तो उसमें आपको थोड़ा टाइम दे दिया जाता है और 30 अप्रैल तक आपको क्या करना पड़ता है, TDS को गवर्नमेंट में जमा कराना पड़ता है। इस तरीके से याद रखना है आपको। तो ये पर्टिकुलर पॉइंट हो गए, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सेक्शन दिख जाएंगे 193, 194 A C D E G H I A, देखो I A I B, generally I A मेरे को ध्यान आ रहा है सेल ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड था, ठीक है। I C J L B L B A L B B, ये देखो मैंने सारे कवर करा है, एम भी बता दिया आपको। तो देखो 194 एम इसमें आ रहा है और 194 एन इसमें आ रहा है। तो मैंने कुछ नए पार्ट भी इसमें कवर कर लिए जिससे आपको दिक्कत नहीं हो, थोड़ा सा अमेंडमेंट कर दिया। तो अगर आपके पास पुरानी पीडीएफ है तो उसको एक्सचेंज कर लेना इस पीडीएफ के बदले, ठीक है। No TDS on any sum payable to government, RBI etcetera, section 196, 196। इसमें क्या बोल रहे हैं कि अगर जो भी अमाउंट, कह रहा है ना, जो भी अमाउंट इन पर्सन को गवर्नमेंट आरबीआई को पे किया जा रहा है, कॉर्पोरेशन एस्टेब्लिश्ड बाय और under central act which is exempt from income tax, ऐसा कॉर्पोरेशन जो कि एग्जेम्प्ट है इनकम टैक्स से, म्यूचुअल फंड को अगर कोई सम पे किया जा रहा है तो उनकी इनकम पर TDS नहीं काटा जाएगा। No TDS on any sum payable to, तो यहाँ पे याद रखना है पेई कौन है यहाँ पे, ये गवर्नमेंट या आरबीआई, कॉर्पोरेशन जो कि इनकम टैक्स एग्जेम्प्ट है, म्यूचुअल फंड, तो इनकी इनकम पर TDS नहीं काटा जाएगा। This provision for non-deduction is when such income is payable to above entities by way of interest or dividend in respect of security share owned by them. देखिए जनरली गवर्नमेंट ने क्या कर रखे हैं, किसी पब्लिक कंपनी के गवर्नमेंट कंपनी के क्या कर रखे हैं, शेयर्स ओन कर रखे हैं, तो उस पर जो उनके डिविडेंड की इनकम होती है, इंटरेस्ट की इनकम होती है, तो उस पर TDS नहीं कटा काटा जाएगा। वैसे ही बोल रहा है कि कोई भी इनकम अक्रू हुई है, अराइज हुई है, उनको कोई सी भी इनकम अराइज हुई है, इसके अलावा म्यूचुअल फंड से रिलेटेड खरीद रखे हैं तो उसकी इनकम हो गई, ठीक है। कंपनी हो गई जो कि गवर्नमेंट के थ्रू एग्जाम्प्ट है बोल रहा है, सेंट्रल एक्ट के थ्रू, तो उसको जो भी इनकम होती है बिजनेस करके तो वो भी उस पर भी TDS का पार्ट अराइज नहीं होगा और टैक्स का पार्ट नहीं लगेगा। फिर देखिए क्या बोल रहा है, certificate for deduction of tax at lower rate, ये मैंने आपको बताया था। तो ये सेक्शन 197 कहाँ ऑपरेटिव है, 192, 193, 194। तो देखिए A C D G H I J L A J देखो आपको पता है प्रोफेशनल फीस से रिलेटेड है, आई यानी फ़ी फॉर प्रोफेशनल सर्विस आपको पता है, फ़ी फॉर टेक्निकल सर्विस मैंने पाँच पॉइंट बताए थे, रॉयल्टी, ठीक, और मेरे को ध्यान आ रहा है नॉन कम्पीट फीस, डायरेक्टर की फीस, इससे रिलेटेड बताया था। 194 आई मैंने किससे रिलेटेड आपको बताया था, जहाँ तक ध्यान आ रहा है रेंट से रिलेटेड बताया था मैंने आपको। 194 सी जैसे मैंने बताया था payment to contractor sub contractor, इस तरीके से आपको याद रखने हैं, ठीक है। कह रहा है in such cases assessee can make an application to AO for TDS at lower rate और नो TDS. तो जनरली जब भी सेक्शन 197 आए, 197 आए तो इसका मतलब क्या है कि जो सामने वाला पर्सन है यानी पे याद रखना, जिसकी इनकम पर TDS काटा जा रहा है। देखो डिडक्टर को कोई मतलब नहीं है, डिडक्टर तो क्या बोलेगा कि गवर्नमेंट जो बोला है पाँच परसेंट तो मैं पाँच परसेंट काटूंगा, दस परसेंट तो मैं दस परसेंट काटूंगा, एक परसेंट तो मैं एक परसेंट काटूंगा, ठीक है। लेकिन पेई क्या बोलना चाहता है कि यार मेरी इनकम ही इतनी नहीं हो रही, मेरी इनकम ही कम हो रही है। अगर आप मेरी इनकम देखोगे तो वो तो स्लैब रेट को भी ज़्यादा क्रॉस नहीं कर पा रही, जनरली ऐसे बोल देंगे वो। या ये बोल सकते हैं कि जो मेरी इनकम होती है, जो भी मैं कमाता हूँ, उस पर जो टैक्स का पार्ट है वो इतना बनता ही नहीं है, तो आप क्या कीजिए लोअर रेट से काटिए या TDS काटिए ही मत। तो पेयर बोलेगा मैं तो ऐसा करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप सर्टिफिकेट लेके आ जाओ जो एक तरीके से एओ के द्वारा परमिसिबल है। तो if AO is satisfied that total income of recipient justified a reduction of income tax at lower rate और no deduction of income tax, he may give such certificate to the assessee. तो इस केस में पेई को सर्टिफिकेट मिल जाता है क्योंकि एओ सेटिस्फाइड हो गया है। Where A AO issue such certificate, तो डिडक्टर को क्या करना पड़ेगा, यानी जो पेयर है उसको लोअर रेट से टैक्स काटना पड़ेगा या वो टैक्स काटेगा ही नहीं अगर जीरो रेट बोल दिए। किसी किसी केस में क्या होता है एओ सर्टिफिकेट दे देता है पेई को जीरो रेट से, तो इसका मतलब क्या है उसकी इनकम पर TDS कटता ही नहीं है। ये बोल रहा है until such certificate is cancelled by AO, जब तक कि वो जो सर्टिफिकेट है वो एक्सपायर ना हो जाए, या हम बोल सकते हैं कि एओ अगर उसको कैंसिल ना कर दे तब तक तब तक तो क्या होगा लोअर रेट से या जीरो रेट से TDS कटेगा ही कटेगा, लेकिन उसके बाद नहीं कटेगा। उसके बाद तो जो नॉर्मल TDS की रेट है वो लगेगी लगेगी। अब देखिए क्या बोला, TDS deducted in income received amended. देखिए जितना भी डिडक्ट किया जाता है बोल रहा है, तो असेसी की इनकम में क्या कर दिया जाता है, ग्रॉस कर दिया जाता है, क्योंकि आपको पता है कि उसकी इनकम फ्रॉम सैलरी का पार्ट होगा, इनकम फ्रॉम सैलरी का पार्ट होगा, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम का पार्ट होगा। तो जैसे अगर आपको पता है कि रेंट की इनकम है हाउस प्रॉपर्टी की और उस पर TDS काटा जा चुका है सामने वाले डिडक्टर द्वारा, जो जनरली क्या कर रहा है, पे कर रहा है, आपको मिला लेस होके, तो वापस से आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रॉस करना पड़ेगा, क्योंकि आपको यहाँ पे ग्रॉस दिखाना है, ग्रॉस दिखाना है, तब जाके आपकी ग्रॉस टोटल इनकम आएगी। फिर ग्रॉस टोटल इनकम में से डिडक्शन लेस करोगे, फिर जाके क्या आएगी, टोटल इनकम आएगी। उस टोटल इनकम पर क्या बनेगी, टैक्स लाइबिलिटी बनेगी। जो टैक्स लाइबिलिटी बनेगी ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। फिर उसमें से आपको TDS की जो भी क्रेडिट है वो मिल जाएगी, यानी उतना आप लेस कर दोगे, उतना आपको टैक्स चुकाने की जरूरत नहीं है। तो देखिए जैसे एग्जांपल में बोल रहा है if mister X received interest of rupees eighteen thousand, क्या काटने के बाद 2000 का टैक्स काटने के बाद, तो उसकी इंटरेस्ट इनकम 20,000 कंसीडर की जाएगी। क्या की जाएगी, 20,000। लेकिन एक्सेप्शन में क्या बोल रहा है कि जनरली जो पर्टिकुलर इनकम है जो काटा गया है तो उस पर अठारह हज़ार रुपये मिला और अठारह में दो हज़ार जोड़ दिया बीस हज़ार। जैसे आपको पता है कि एक एम्प्लॉय उसकी सैलरी पर TDS काट दिया, उसको नेट मिला, लेकिन वो TDS वापस जोड़ के उसकी ग्रॉस इनकम फ्रॉम सैलरी का पार्ट लिया जाएगा, यानी उसकी बेसिक सैलरी देखी जाएगी, ना कि नेट सैलरी देखी जाएगी इनकम टैक्स के कंप्यूटेशन के लिए। लेकिन एक्सेप्शन में क्या बोल रहा है, the sum being the tax paid under section one ninety two one A, that is tax paid by employer on non monetary perquisites, तो वो वापस से आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है, बल्कि आपको पता है इसमें आपको क्या एक तरीके से डिडक्शन भी मिलेगी, एग्जाम्पशन भी मिलेगी। कह रहा है sum being the tax paid, tax paid by employer on non monetary perquisites. मैंने आपको बताया था समाज सेवा कर रहा है एक तरीके से वो, कि एम्प्लॉय को रेंट फ्री एकोमोडेशन दे रहा है, जो भी फैसिलिटीज दे रहा है, उस पर भी टैक्स कौन पे कर रहा है, एम्प्लॉयर पे कर रहा है, एम्प्लॉय नहीं पे कर रहा, एम्प्लॉयर पे कर रहा है। या अंडर सेक्शन 194 एन, जिसमें मैंने क्या बताया था, आपने कैश जमा कराया है और आपने 1 करोड़ से ज़्यादा निकाल दिया, तो 1 करोड़ से ज़्यादा निकालने में क्या होगा, जो भी एक्सेस अमाउंट है उस पर आपको 2% TDS देना पड़ेगा। ये नया प्रोविजन आपको बताया कि 1/9/19 से आया है, तो एक बार जाके देख लेना, 194 एन पिछली वीडियो में बताया था। For the purpose of computing the income of assessee shall not be deemed to be income received. तो देखिए आपको बताया कि कैश कोई इनकम नहीं होती, तो जनरली ये नहीं है कि इनकम में दिखा देंगे या हम बोलेंगे कि हमारी ग्रॉस टोटल इनकम में जो कैश का पार्ट है वो इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि हमने 1 करोड़ 20 लाख निकाले, हमने 1 करोड़ 20 लाख निकाले हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि उस पर 2% TDS कट गया 20 लाख पे, क्योंकि एक्सिस बोल रहा है तो 20 लाख पे 2% TDS कट गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो 20 लाख का पार्ट हो गया या 1 करोड़ 20 लाख का पार्ट हो गया वो ग्रॉस टोटल इनकम में आ जाएगा, वो तो हमारी असेट है। तो इसलिए एक्सेप्शन में बता दिया कि ये इनकम में इंक्लूड नहीं किया जाएगा। वैसे ये भी पार्ट अगर आपके बिहाफ पे एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स पे टैक्स पे कर रहा है, तो उसको भी इनकम में नहीं लिया जाएगा, लेकिन आपको ये डिडक्शन के फॉर्म में अलाउ हो जाएगा, डिडक्शन के फॉर्म में अलाउ हो जाएगा। फिर देखिए क्या बोल रहा है, where any income is paid net of tax, that is tax chargeable on such income shall be borne by the payer, then for the purpose of deducting tax such income is required to be gross up. However, grossing up is not required in case of tax on non-monetary perquisites paid by the employer. ऊपर के पॉइंट है जो मैंने बताया सेम टू सेम है कि जो नेट मिला उसको आपको ग्रॉस करना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन इस केस में आपको ग्रॉस करने की जरूरत नहीं है और इनकम में लेने की इसको जरूरत नहीं है, और आपको डिडक्शन भी बाद में मिल जाएगी इसकी बल्कि।
फिर बोल रहा है सेक्शन 199 क्रेडिट फॉर TDS, तो ये बोल रहा है कि amount of TDS shall be allowed as set off in the year when in which income is assessed. तो मैंने आपको बताया प्रीवियस ईयर जैसे है आपका 1920, असेसमेंट ईयर है 2021, असेसमेंट ईयर के अकॉर्डिंग टैक्स लाइबिलिटी निकली, यही मैंने बताया आपको बार बार। और आपको बताया कि आपका TDS किसी न किसी चीज़ पे कट चुका है। जैसे मान के चलिए कि आप सीए हो, प्रोफेशनल सर्विस दे रहे हो, तो चालीस हज़ार रुपये की आपने क्या करी, एक रिसिप्ट बनाई, क्योंकि चालीस हज़ार की सर्विस दी थी, उस पर टेन परसेंट TDS cut गया, आपको कितना मिला, थर्टी सिक्स थाउजेंड मिला नेट। तो जो फोर थाउजेंड TDS कटा है, अब आपकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बन गई, ट्वेंटी, उसमें से जैसे मान के चलिए TDS आपका कटा है फोर थाउजेंड, तो उसकी क्रेडिट आपको मिल जाएगी और बाकी आपको सिक्सटीन थाउजेंड ही देने पड़ेंगे, तो आपको क्रेडिट मिल गई। यही बोल रहा है any sum refer to in section one ninety two one A and paid to CG shall be treated as tax paid on behalf of the person in respect of whose income such payment of tax has been made. अब देखिए क्या बोल रहा है कि अगर टैक्स एम्प्लॉयर ने पे कर दिया तो यही माना जाएगा कि एम्प्लॉय ने पे किया है, तो उसको क्रेडिट भी मिल जाएगी। तो नॉन मॉनेटरी परक्विजिट जैसे मैंने बताया रेंट फ्री एकोमोडेशन या जो भी फैसिलिटी एम्प्लॉयर दे रहा है, अगर उस पर जो टैक्स है वो एम्प्लॉयर पे कर रहा है, एम्प्लॉय पे नहीं कर रहा, तब भी एम्प्लॉय को याद रखना, एम्प्लॉय की जो इनकम होगी उस पर जो टैक्स लाइबिलिटी निकलेगी उस पर उसको ये TDS की क्रेडिट मिल जाएगी, जो भी एम्प्लॉय ने टैक्स पे किया है, लेकिन एम्प्लॉय को क्रेडिट मिल जाएगी, याद रखना, ठीक है। तो देखो दो फायदे हैं एम्प्लॉय को, एक तो उसकी इनकम में नहीं इंक्लूड किया जा रहा है, जनरली ये बोल रहा है कि नेट को ग्रॉस नहीं किया जा रहा, और दूसरा उसको TDS की क्रेडिट भी मिल जा रही है, ऐसे पॉइंट हो गया, ठीक है। फिर देखिए क्या बोला, no deduction to be made in certain cases 197 A. यहाँ पे देखिए 197 तो क्या था कि एक तरीके से एओ से सर्टिफिकेट ले लिया और बोल दिया कि मेरी मेरी इनकम पर TDS मत काटिए या जीरो रेट से काटिए। यहाँ पे 197 ए में जनरली वो क्या बोल रहा है, अपनी कम इनकम की दुहाई दे रहा है कि मेरी एस्टिमेटेड टोटल इनकम वैसे भी क्या होगी पिछले साल की, उस पर टैक्स लगेगा ही नहीं। आप चाहे देख लेना मेरी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट क्या होगी, कम आएगी, यानी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम आएगी इनकम, या इनकम ज़्यादा भी आ रही है तो रिबेट रिलीफ जो भी पार्ट है वो मिला के मेरी इनकम पर टैक्स का पार्ट अप्लाई नहीं होगा। तो आप क्या कीजिए कि मेरा TDS मत काटिए, शुरू से ही मत काटिए। कहने का मतलब जैसे देखिए बैंक में आपको बताया कि इंटरेस्ट ऑन एफडी मिलती है, एफडी पर इंटरेस्ट मिलता है, तो हम क्या करेंगे, बैंक में जाएंगे और एक फॉर्म भर देंगे जिसका नंबर होगा फॉर्म फिफ्टीन जी। और अगर मैं सीनियर सिटीजन हूँ यानी एज मेरी साठ साल या उससे ज़्यादा है तो मैं भरूंगा फिफ्टीन एच फॉर्म, और क्या बोल दूंगा कि मेरी जो एस्टिमेटेड टोटल इनकम है वो वैसे ही नहीं लाती है, ठीक है। जैसे मान के चलिए कि सात लाख रुपए की एफडी है, उसका दस परसेंट इंटरेस्ट बन गया, मान लो एफडी दस परसेंट के अकॉर्डिंग है सत्तर हज़ार रुपये, ठीक है। तो बोलेगा कि मेरी इनकम यही है, जो पर्सन है जिसकी जो ये इनकम कमा रहा है, जिसने बैंक में जमा कराया है, या जो साठ साल है उससे ज़्यादा की एज का है, वो फॉर्म नंबर फिफ्टीन एच पर देगा और बोलेगा कि मेरी इनकम ही है, उसके अलावा मेरी कोई इनकम ही नहीं है, या मेरी दूसरी भी इनकम है तो उस पर भी मुझे पता है कि जो एस्टिमेटेड टोटल इनकम है उस पर जो टैक्स बनेगा वो नील ही बनेगा। तो आप क्या कीजिए, टैक्स काटिए ही मत। तो बैंक क्या करेगा, टैक्स काटेगा ही नहीं, बैंक टैक्स काटेगा ही नहीं। तो देखिए यहाँ पे पे ही कौन है, रेसिडेंट इंडिविजुअल, और यहाँ पे क्या है, पर्सन अदर देन कंपनी और फॉर्म है।
तो देखिए 194, 194 डबल ई की बात कर रहा है, 15 जी फॉर्म फॉर्म नंबर है और 15 एच कब होगा, जब पर्सन की एज 60 ईयर है उससे ज़्यादा, मतलब सीनियर सिटीजन है। अमाउंट नॉन एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहा है, देखिए अमाउंट ऑफ सच इनकम और the aggregate of such income created और पेड और likely to be created और paid during previous year exceed the basic exemption limit. तो वो जो इनकम बताना चाहता है कि मेरी कम है, अगर वो वैसे ही ज़्यादा हो रही है, आपको पता है कि उसका ब्याज ही इंटरेस्ट ही 5 लाख का बन रहा है, तो वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर आ गया, तब ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है, तब तो उसकी इनकम पर TDS कटेगा ही कटेगा। तो यहाँ पे उसको फॉर्म नंबर भरने की जरूरत ही नहीं है। देखिए ये तो एक तरीके से टैक्स को बचाने के लिए लोग कर रहे हैं, ठीक है, वो टैक्स को बचाना चाहते हैं तो जनरली वो फॉर्म 15 जी भर देते हैं, या जो 60 ईयर्स या उससे ज़्यादा की एज का वो 15 एच भर देता है। कह रहा है डिडक्टर शैल डिलीवर और cause to be deliver to PCC और सीसी और PC one copy of the declaration on और before 7 day of next month following the month in which the declaration is furnished to him. तो क्या बोल रहा है कि जिस महीने में डिक्लेरेशन की है कि मेरी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम है या उस पर क्या होगा टैक्स का वार्ड बनेगा ही नहीं, उसके अगले महीने के 7 दिन के अंदर क्या करना पड़ेगा, पीसीसी को, सीसी को या पीसी को डिलीवर करना पड़ेगा एक कॉपी। और क्या फिर देखिए बोल रहा है 197 A one D no TDS on interest paid to non resident और resident but not ordinary resident by IFSC banking unit on deposit made on और after 1 April 2005 in India और on borrowing made on और after 1 April 2005 from such persons. देखिए इसका मतलब तो ये हुआ ना कि जो नॉन रेसिडेंट या resident but not ordinary resident है वो क्या कर रहे हैं, आईएफसी की आईएफएससी की बैंकिंग यूनिट में क्या कर रहे हैं, डिपॉजिट करवा रहे हैं, जो कि 1 अप्रैल 2005 है उसके बाद है, उस पर जो उनको इंटरेस्ट मिल रहा है उस पर TDS नहीं कटेगा, ये बोल दिया। फिर इसी तरीके से देखिए ये है 197 A one E no TDS shall be made from any payment to any person on behalf of NPS trust. फिर 197 ए वन एफ हो गया, no TDS on following payment in case of such payment is made by person to a bank excluding a foreign bank और to any payment system company authorise by RBI. तो ये बोल रहा है कि अगर सच पेमेंट किया जा रहा है ए पर्सन पर्सन द्वारा इन बैंक को और to any payment system company और to any payment systems company authorise by RBI, ठीक है, या आरबीआई द्वारा किसी ऐसी कंपनी को दिया जा रहा है, आरबीआई द्वारा ऑथोराइज किसी ऐसी कंपनी को पेमेंट किया जा रहा है उस पर्सन द्वारा, तो पर्सन या तो बैंक को कर रहा है या किसी ऐसी कंपनी को कर रहा है जो आरबीआई द्वारा ऑथोराइज्ड है। तो देखिए यहाँ पे बोल दिया bank guarantee commission, credit card और debit card card commission for transaction between the merchant establishment and acquirer bank, depository charges on maintenance of demat account, cash management service charges, underwriting service charges, charge for warehousing services, ये सारे नॉर्मल चार्ज हैं। Clearing charges including interchange fees और any other similar charges charge at the time of settlement और for clearing activity under payment and settlement system act 2007। तो देखिए जनरली आपको बताया कि आप क्या करते हो, जैसे देखिए बैंक गारंटी, गारंटी दी आपने किसी के बिहाफ पे, उसका कमीशन वो पे कर रहे हो बैंक को। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड बोल रहा है उसका कमीशन, क्योंकि ट्रांजैक्शन जो हुआ किसके बीच में हुआ है, मर्चेंट एस्टेब्लिशमेंट मतलब एक व्यापारी के बीच में और एक एक्वायरर बैंक के बीच में। उसी तरीके से देखिए क्या बोल रहा है कि डीमेट अकाउंट को मेंटेन करने के लिए आप डिपॉजिटरी चार्ज देते हो, एनुअल मेंटेनेंस फीस देते हो, कैश मैनेजमेंट सर्विस चार्जेस, तो आपको पता है कि आप एटीएम चार्जेस ये सारे के सारे पार्ट देते हो, तो ये थोड़ी कि उस पर TDS का पार्ट कटेगा कि आप पेमेंट करने वाले हो और बैंक क्या उसको इनकम हो रही है तो उसकी इनकम पर TDS कटेगा। तो इन इन सारी चीज़ों पे, इन सर्विसेज पर TDS का पार्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। फिर देखिए क्या बोल रहा है, duty of person responsible for deducting tax at source. देखिए ऐसा सेक्शन कोई खास नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि जब एक पर्सन होगा जो डिडक्टर होगा वो थोड़ी कि टैक्स काट के बैठ जाएगा, जनरली उसको क्या करना पड़ेगा, जमा कराना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, जमा कराना पड़ेगा प्रिस्क्राइब टाइम में। अब प्रिस्क्राइब टाइम क्या है, आपको मैंने बताया जैसे कि अगर मई में काटा तो जून की सात तारीख के अंदर जमा कराना पड़ेगा, जून में काटा तो जुलाई की सात तारीख तक, जुलाई की सात तारीख तक जमा कराना पड़ेगा। अगर मार्च में काटा तो तब थोड़ा टाइम ज़्यादा मिल जाता है, क्योंकि आपको मैंने बताया था खर्चे वर्चे थोड़े ज़्यादा होते हैं और हमें उस हिसाब से क्या है पहले के खर्चों को भी देखना पड़ता है कि कितने ड्यू हुए क्या हुए, तो थोड़ा टाइम चाहिए होता है। तो उस केस में तीस अप्रैल दे दिया जाता है, क्योंकि जो डिडक्टर होता है उसके खर्चे हो रहे होते हैं, तो वो देखना चाहता है कि कौन कौन से और एक्सपेंसेस हैं जो मैं इंक्लूड कर सकता हूँ, तो थोड़ा उसको टाइम चाहिए होता है, तो उस अकॉर्डिंग उसको तीस अप्रैल का टाइम मिल जाता है, जिसके थ्रू यानी एक महीने मिल जाता है, तीस दिन मिल जाते हैं, जिससे वो आराम से TDS क्या कर सकता है, गवर्नमेंट में जमा कर सकता है। तो सबसे पहले लाइन तो यही बोल रखी है। दूसरे में क्या बोल दिया, an employer paying tax on non monetary perquisites provided to employee as per section one ninety two one A should deposit the tax to the credit of central government within prescribed time और एज द बोर्ड डायरेक्ट. देखिए वही एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, जो एम्प्लॉय को नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स दी है, रेंट फ्री एकोमोडेशन जैसे मैंने आपको बताया, और बाकी सारी facility, club facility, card facility, gas electricity facility दी है, तो उस पर भी तो टैक्स का पार्ट होगा। उस पर टैक्स कौन पे कर रहा है, एम्प्लॉयर पे कर रहा है, अभी हमने देखा। तो आपको पता है कि एक तो एम्प्लॉय की इनकम में नहीं आता और एम्प्लॉय को बाद में उसकी TDS की क्रेडिट भी मिल जाती है। तो ये जनरली जो टैक्स है वो कौन जमा करा रहा है, एम्प्लॉयर। एम्प्लॉयर को सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट में यानी खजाने में जमा कराना पड़ेगा। अब देखिए बोला deposit of TDS within time limit, जो आपने देखा कि जनरली ये सेक्शन 200 की बात कर रहा था सब सेक्शन 1 की, तो यहाँ पे आ गया। देखिए क्या बोल रहा है, section 200 read with rule 30, tax deducted by the deductor shall be deposited electronically through internet banking facility to the credit of central government within the following time limit. तो अब देखिए इलेक्ट्रॉनिकली जमा करना पड़ता है कब तक, tax is deducted on behalf of the government. अगर ये बोला है कि जो टैक्स काटा गया वो गवर्नमेंट के बिहाफ पे काटा गया है, तो उस केस में where the tax is paid without production of income tax challan on the same day. तो अगर इनकम टैक्स चालान प्रोड्यूस नहीं करा और टैक्स पे करना है तो on the same day, same day में ही आपको गवर्नमेंट में जमा कराना पड़ेगा। Where the tax is paid with production of an income tax challan on or before 7 days from the end of the month in which tax is deducted. तो सीधी सी बात है, बोल रहा है कि मैंने जैसे आपको बोला कि मई, मई में TDS काटा तो उसका एंड मंथ क्या होगा, थर्टी फर्स्ट मई, यही तो होगा, सॉरी एंड डेट क्या होगी, थर्टी फर्स्ट मई। और उसके बाद आपको बताया कि उसके सेवन्थ डे के अंदर, तो इसका मतलब क्या हो गया, सात जून, ऑन और बिफोर, ऑन और before seven days from the end of the month in which tax is deducted. फिर बोल रहा है when the assessing officer after obtaining prior approval from joint commissioner permits quarterly payment of tax. जब असेसिंग ऑफिसर क्या करता है, परमिट कर देता है कि क्वार्टरली पेमेंट कर सकते हो। कह रहा है where deduction is made under section 192, जो कि जनरली सैलरी से रिलेटेड हो सकती है, आपको पता है। और मैं एक बार आपको दिखाई देता हूँ, देखिए 194A, 194D और 194H याद रख लेना। मेरे हिसाब से जो 194H है, जहाँ तक ध्यान आ रहा है, वो जनरल कमीशन ब्रोकरेज की बात करता है, 194D इंश्योरेंस कमीशन की बात करता है। तो एक बार आपको दिखाई देता हूँ, देखिए इस पर्टिकुलर सेक्शन में आ गया हूँ, ये सेक्शन सैलरी का है 192 का। वैसे ही फिर अपन ने देखा था 194A, देखिए 194 है तो 194A TDS on interest other than interest on security, उसके अलावा जो भी इंटरेस्ट की बात कर रहा है, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज़ को छोड़ के, क्योंकि जनरली आपको बताया जो इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी उसमें कंपनी ही दे सकती है, क्योंकि कंपनी ही सिक्योरिटीज इशू करती है, शेयर्स डिबेंचर्स बॉन्ड कंपनी ही कर सकती है, पर उसके अलावा जो इंटरेस्ट है वो सारा केस 194A में आएगा। फिर आपको 194HD बताना था, तो ये भी जल्दी बता देते हैं, दिख जाएगा। देख सकते हो ये एच दिख रहा है, TDS on commission etcetera other than insurance commission, याद रखना, ठीक। और एक था अपना, और देखिए कि ये रहा इंश्योरेंस कमीशन सेक्शन 194D, इसकी बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ तक तो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए इस पॉइंट पे मैं आ जाता हूँ फटाफट से, ये रहा अपना पॉइंट, ये आ गए। देखिए बोल रहा है within July seven for quarter ending on June thirty, तो आप देख सकते हैं अप्रैल मई जून एक क्वार्टर हो गया, एक अप्रैल से थर्टी जून, उसका कब होगा जुलाई सेवन, विद इन जुलाई सेवन उसके अंदर पे करना पड़ेगा। October seven for quarter ending on September thirty, तो आप देख सकते हैं जुलाई अगस्त सितंबर उसका सात अक्टूबर को, फिर अक्टूबर नवंबर दिसंबर उसका सात जनवरी को, फिर जनवरी फरवरी मार्च का, तो देखिए थोड़ा सा टाइम दे दिया जाता है इसमें, तो अप्रैल थर्टी। ये मैंने नॉर्मल केसेस में भी आपको बताया है, तो नॉर्मल केसेस सबको याद रहते हैं, लेकिन देखिए जब क्या होता है जो टैक्स डिडक्ट करने वाला होता है अगर वो गवर्नमेंट है तो उस केस में चालान अगर प्रोड्यूस नहीं किया तो सेम डे पे, चालान प्रोड्यूस कर दिया तो फिर सात दिन का टाइम मिल जाता है, जिस मंथ में TDS काटा है उसके अगले सात तारीख तक क्या कर सकते हो आप, यानी गवर्नमेंट क्या करेगी TDS अपने खजाने में ही जमा करा देगी। लेकिन यहाँ पे बी में क्या बोल रहा है कि अगर असेसिंग ऑफिसर से परमिशन मिल गई है क्वार्टरली पेमेंट ऑफ टैक्स की, किस केस में, इस केस में, इस केस में, इस केस में और इस केस में जो मैंने बताया, तो उस केस में क्या है जनवरी से सॉरी अप्रैल से लेके जून जुलाई सेवन, जुलाई से लेके क्या बोल सकते हैं सितंबर तो अक्टूबर सेवन, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तो जनवरी सेवन, और जनवरी फरवरी मार्च तो अप्रैल थर्टी, इसकी बात कर रहा है। फिर बोल रहा है for the month of March, देखिए इन एनी अदर केस, तो मैंने क्या बताया था within forthcoming thirtieth April, आ गया। तो 30 दिन का टाइम मिल जाता है एक तरीके से, ऐसे बोल सकते हैं। लेकिन बोल रहा है कि मार्च के अलावा जो भी मंथ है, जैसे अप्रैल मई जून, तो अप्रैल से लेकर फरवरी है, तो उस केस में क्या है, within 7 day from the end of the month in which tax is deducted at source. Exception where tax is deducted under section 194 IA और 194 IB, tax shall be paid to the credit of central government within a period of 30 days from the end of the month in which deduction is made and shall be accompanied by a challan cum statement in the form number 26 QB for section 194 IA और 26 QC for section 194 IB। देखिए अगर आप IA और IB का पार्ट देखोगे और QB और QC का देखोगे, तो अगर आपको ये नहीं पता कि सर QB और QC form क्या है, पहले वो मैं बता देता हूँ। देखिए ये मैंने ना MCQs cover करे हैं TDS और TCS के एक साथ, तो उसमें मैंने फॉर you section लिख दिया जिससे आपको दिक्कत नहीं हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं 26Q है, TDS on all payment except salaries. क्यों? क्योंकि फॉर्म नंबर जो 24Q है वो TDS on salary की बात करता है। उसमें भी क्वार्टरली देखो, क्वार्टरली 1 ड्यू डेट क्या है 31 जुलाई, क्वार्टर 2 31 अक्टूबर। तो आप देख सकते हैं कि अप्रैल मई जून का 31 जुलाई तक दे रखा है। Transaction reported in the return, तो ये किसकी बात कर रहा है, क्वार्टरली रिटर्न की बात कर रहा है। तो जो रिटर्न जमा करानी है, देखिए जो अभी आपने पढ़ा वो क्या था, TDS जमा कराना था गवर्नमेंट में, वो जमा कराने की डेट थी। लेकिन आपको पता है कि जनरली जो ये डेट है वो काई की है, रिटर्न की, क्वार्टरली रिटर्न की। तो फॉर्म नंबर जब भी आए 24Q, 27Q, 26Q, तो आप याद रखना वो रिटर्न जमा कराने की है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपको 31 दिन का टाइम मिल गया अप्रैल मई जून का, फिर जुलाई का सितंबर का है तो उसमें भी 31 अक्टूबर तक 31 का टाइम मिल गया, फिर अक्टूबर नवंबर दिसंबर है तो जनवरी 31 जनवरी, तो 31 दिन का टाइम मिल गया। वैसे ही देखिए क्या बोल रहा है, अ, क्या आ गया, जनवरी फरवरी मार्च, तो उसमें देखो अप्रैल और मई, तो इसका मतलब क्या हो गया, आपको 2 महीने का टाइम मिल गया इसमें। वैसे आप देख सकते हैं 27Q है, TDS on all payment made to non resident except salary, यहाँ पे TDS on salary है। फिर देखिए आप क्या बोलते हैं कि जब भी नॉन रेसिडेंट को जितने भी पेमेंट कर रहे हैं सैलरी को छोड़ के, तो उसके लिए फॉर्म 27Q आ गया। ये वाला सेम पार्ट है, आप देख सकते हो ऊपर की तरह। लेकिन जब मैंने फॉर्म नंबर 26Q भी बताया था तो क्या बताया था, TDS on sale of property, तो आपको बताया कि इसका सेक्शन क्या है, 194 IA, ये बताया था मैंने आपको। फॉर्म नंबर 26QC इसका क्या है, TDS on rent. तो क्या बताया था, 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. जिस मंथ में क्या बोल रहा है, end of the month in which TDS is deducted, जिस मंथ में TDS काटा गया है, जैसे मई में काटा, तो आपको पता है कि उसकी 7 तारीख को जमा कराना पड़ेगा, 7 जून जैसे बोला। लेकिन 30 दिन के अंदर आपको रिटर्न भी पेश करनी पड़ेगी फॉर्म नंबर 26 क्यू में, क्यू बी में। तो देखो जमा तो कराना ही है, लेकिन साथ में आपको क्वार्टरली, क्वार्टरली बोल रहा हूँ यहाँ तो चलो मंथली हो गया, तो मंथली रिटर्न भी क्या करनी है, सबमिट करनी है जब प्रॉपर्टी बेची, क्योंकि देखो प्रॉपर्टी बार बार तो नहीं बेचते हैं, एक बार ही बेचते हैं। जबकि ये जो पार्ट देखोगे नॉर्मली रेगुलर होते रहते हैं, तभी यहाँ पे एक तरीके से क्वार्टरली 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 ये टाइम दे दिया गया है। नहीं तो यहाँ पे क्या टाइम दिया गया है, 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. Form 26 QC TDS on rent, ठीक है, आपने रेंट पे किया, उस पर जो TDS का पार्ट है तो उस केस में 30 days from the end of the month in which TDS is deducted. तो आप देख सकते हैं यही पार्ट मैंने अभी आपको बताया।
अब देखिए मैं अगले पार्ट में आ गया, थोड़ा सा क्या है कि बीच में ये क्या बोल सकते हैं एक तरीके से ब्लॉक हो गया था सारा पार्ट। तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 26 क्यूबी का पार्ट दे रखा है और ये 26 क्यूसी का पार्ट दे रखा है। तो एक बार 194 आईए में लेके चल लेता हूँ और 194 आईबी में लेके चल लेता हूँ। देखिए हर पॉइंट बताने पड़ते हैं तभी थोड़ा सा क्या होता है अलग अलग स्लाइड्स में जाते हैं तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है। तो कोई बात नहीं, आपके लिए मैं पूरा पार्ट कवर कर रहा हूँ। तो 194 आईए में जाता हूँ एक बार। देखिए इसमें आ गया हूँ TDS and transfer of certain immovable property other than agriculture land section 194 IA ये बताया था, जिसमें मैंने यही बताया था कि जो सेलर होता है अपनी हाउस प्रॉपर्टी बेच रहा है तो उस केस में जो सेल वैल्यू है फिफ्टी लाख है उससे ज़्यादा क्यों नहीं चाहिए, तब बायर क्या करेगा, एक परसेंट TDS काटेगा। और इस, इस केस में यहाँ पे ये भी बताया था, देखिए deductor under section 194 A shall furnish TDS certificate. और देखिए रिटर्न की बात कर रही है, रहा देखिए form number 26 QB electronically within 30 days from the end of the month in which deduction is made. तो जैसे मैंने बताया था कि मई में डिडक्शन किया तो जून में आपको पता है कि 7 जून के अंदर TDS तो क्या करना है, जमा कराना है, कराना है, लेकिन जो रिटर्न भरनी है वो 30 दिन के अंदर आपको रिटर्न भरनी पड़ेगी फॉर्म नंबर 26 क्यू में, क्यू बी में चालान कम स्टेटमेंट देना पड़ेगा। अब देखिए उसी तरीके से ये 194 IB की बात कर रहा था, रेंट बाय सर्टेन इंडिविजुअल और एचएफ की बात कर रहा था। तो इस केस में आपको बताया कि इस केस में क्या आता है, जो इंडिविजुअल एचएफ होता है उसकी टैक्स ऑडिट नहीं होती, उसकी टैक्स ऑडिट नहीं होती, तब भी वो TDS काट सकता है। लेकिन कब, अगर वो जो रेंट पे कर रहा है वो पचास हज़ार से ज़्यादा का है। मैंने आपको बताया था सेलिब्रिटी स्टार्स जनरली वो रेंट अफोर्ड कर सकते हैं, एक एक लाख रुपए का फ्लैट का रेंट देते हैं। मुंबई में देख लीजिए आप, तो जनरली वो क्या करते हैं, आप देखो विराट कोहली या किसी की बात करेंगे, अगर वो फ्लैट पे रह रहा है और उसका खुद का नहीं है तो जनरली अगर वो रेंट पे कर रहा है तो एक लाख रेंट दे सकता है, उसकी इतनी इनकम हो सकती है, तो उस केस में उसको TDS काटना पड़ेगा। जो बिल्डर है जिसको इनकम मिल रही है उसकी इनकम पर पाँच परसेंट TDS वो काटेगा। लेकिन कब काटेगा, वो एक साथ काटेगा। आपको पता है कि जब तक वो रह रहा है, तो अगर वो रहता जा रहा है तो उसका उसका मतलब क्या हो गया कि वो इकतीस मार्च तक रहेगा, तो मार्च जो मार्च का मंथ है उसका पूरा एक साथ TDS काट देगा। अगर वो वैकेंट कर रहा है, जैसे मैंने बताया था दिसंबर में, तो दिसंबर में TDS काटेगा। जनरली यही मैंने आपको बताया था। तो ये आप देख सकते हैं, उसमें जनरली उसको टेन नंबर की जरूरत भी नहीं होती, tax assessment, tax deduction and collection account number की जरूरत भी नहीं होती, सीधा पैन नंबर से ही काम चल जाता है। ये भी जनरली मैंने आपको बताया था। अगर सामने वाला क्या कर रहा है, पैन नंबर नहीं दे रहा, तो हायर रेट ट्वेंटी परसेंट से काट लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये पर्टिकुलर पॉइंट आ जाएंगे। अब देखिए वापस अपने पॉइंट पे चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम आ गए। अब जनरली देखना कि अभी जो मैंने बोला कि वो सात तारीख के अंदर करना पड़ता है तो उसको भूल जाना, क्योंकि यहाँ पे एक्सेप्शन था, ये मैंने ध्यान नहीं दिया। तो एक्सेप्शन में देखिए यही बोल रहा है वन नाइन्टी फोर आई ए और वन नाइन्टी फोर आई बी में क्या होगा कि तीस दिन के अंदर आप कर सकते हो जमा। तीस दिन के अंदर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट में जो TDS काटा गया उसको जमा करा सकते हो। जनरली इस सेक्शन में यही दे रखा है। नए नए सेक्शन आते रहते हैं। देखिए फिर क्या बोल रहा है, issuance of certificate to payee.
Any person responsible for deducting tax shall require to issue certificate electronically generated to the payee. अगर देखिए नेचर ऑफ पेमेंट सैलरी है तो उस केस में सर्टिफिकेट क्या कर रहा है, फॉर्म नंबर 16 आपको बताया कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को क्या करेगा, फॉर्म नंबर 16 सर्टिफिकेट इशू करेगा। और अदर्स केस में जैसे सपोज करो कि मैंने प्रोफेशनल सर्विस किसी को दी, मैंने कोई टेक्निकल सर्विस दी, ये बोल रहा है उस केस में, तो सामने वाला जो पर्सन है जो कि एक्सपेंसेस कर रहा है वो क्या देगा, फॉर्म नंबर 16 ए देगा, क्योंकि यहाँ पे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप नहीं है। यहाँ पे देखिए बोल रहा है annual certificate shall be issued on और before June fifteenth of the financial year following the financial year in which tax is deducted. जिस ईयर में टैक्स डिडक्ट किया है उसके आपको पता है कि देखिए अगला साल आ जाएगा, कह रहा है ना following the financial year in which tax is deducted, तो जिस साल टैक्स डिडक्ट किया उसके अगले साल 15 जून या उससे पहले तक एनुअल सर्टिफिकेट दे देगा। अदर्स में क्या बोल दिया, quarterly certificate shall be issued within 15 days from the due date of furnishing quarterly TDS return. ठीक है, तो ये बोल रहा है from the due date of furnishing quarterly TDS return. तो आपको मैंने अभी अभी बताया ये वाला, तो ये क्वार्टरली TDS की रिटर्न की डेट थी, आप देख सकते हैं ये पार्ट आपको दिख रहे हैं। तो इसमें अगर आप ड्यू डेट देखोगे थर्टी फर्स्ट जुलाई, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे, फिफ्टींथ अगस्त, ऐसे हो गया। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, तो हम क्या बोलेंगे, फिफ्टींथ नवंबर, ऐसे पार्ट आ गया। तो जनरली इसमें यही पार्ट दे रखा है। नीचे देखिए मैंने ये issuance of certificate to payee भी कवर कर रखा है कि पेई को कौन कौन सा सर्टिफिकेट मिलेगा, किसके थ्रू, पेयर के थ्रू पेई को सर्टिफिकेट मिलेगा। तो यहाँ पे आपको पता है कि एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, सैलरी का पेमेंट कर रहा है और एम्प्लॉय को मिल रही है इनकम। तो जो पेई है वो कौन है, एम्प्लॉय है। तो उस केस में देखिए TDS on salary payment form number 16, frequency क्या है, ईयरली, ऑन और बिफोर 15 जून, आप समझ जाओगे इस तरीके से। फॉर्म 16 है TDS on non salary payment quarterly, अभी हमने कवर किया 15 days from due date of filing return. फिर देखिए मैंने ये कवर नहीं किया था तो ये भी कवर कर लिया, क्योंकि एग्जाम में जनरली क्या होता है, लिस्ट वन लिस्ट टू आ जाती है और इस टाइप के आ जाते हैं। तो देख सकते हैं TDS on sale of property every transaction 15 days from due date of filing return. Form sixteen C, sixteen C TDS on rent every transaction 15 days from due date of filing return. तो जो रिटर्न फाइल करी है उसके अगले 15 दिन में, ठीक, जो रिटर्न फाइलिंग करी है उसके अगले 15 दिन में जनरली क्या करना पड़ेगा, form number 16 B, 16 C, 16 A, इस तरीके से क्या करना पड़ेगा, पेई को देना पड़ेगा। और फॉर्म नंबर 16 में तो एनुअली पार्ट है। तो देखिए जनरली यही कवर था, इसलिए मैंने कवर किया, क्योंकि आप याद रखना कि देखो 16 बी कवर नहीं था, फिर आप बोलते कि सर 16 बी और 16 सी का फॉर्म क्या होता है, तो इसलिए मैंने क्या करा, एम सी के साथ बाद में कवर कर लिया और सारे फॉर्म्स को एक साथ बता दिया। फिर देखिए यहाँ पे बोला duty to furnish statement, any person after paying the tax collected to credit of central government prepare following quarterly statement. ठीक, आप इसको स्टेटमेंट बोल रहे हो लेकिन जनरली आप इसको क्या बोल सकते हो, एक तरीके से रिटर्न है। तो आप देख सकते हैं tax is deducted from salary under section 192, यानी जहाँ पर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है, सैलरी का पार्ट है, तो उस केस में फॉर्म नंबर 24 क्यू।
Tax is deducted from payment made to a non resident foreign company और not ordinarily resident, तो उस केस में form 27 Q. In other cases form 26 Q. तो अगर आप अभी देख सकते हो कि मैंने जो ये कवर किए इसमें मैंने यही आपको बताया, आप देख सकते हैं in other cases form 26 Q, form 24 Q TDS on salary, form 27 Q TDS on all payment made to non resident except salary. और देखिए 26 क्यू का पार्ट कवर किया, उसके बाद देखिए 26 क्यू भी अलग से है और 26 क्यू सी अलग से है, जो कि एक तरीके से इंडिविजुअल एच एफ के रेंट की बात कर रहा है, कॉन्ट्रैक्टर या सब कॉन्ट्रैक्ट को पेमेंट कर रहे हैं, या ये मैंने गलत बोल दिया, TDS ऑन रेंट की बात कर रहा है। तो रेंट से रिलेटेड जो मैंने आपको प्रोविजन बताया था 194 आई में जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है, तो उसकी भी बात करेगा, तो वो देख सकते हैं फॉर्म 26 क्यू सी आ जाएगा। और अभी मैंने आपको बताया कि इंडिविजुअल एच एफ क्या कर रहा है, पचास हज़ार रुपये पर मंथ से ज़्यादा का मंथली रेंट पे कर रहा है, तो उस पर TDS का पार्ट एप्लीकेबल होगा। तब फॉर्म नंबर 26 क्यू सी में रिटर्न फिल करनी पड़ेगी। तो कौन करेगा, जो एक्सपेंसेस करने वाला है, जो डिडक्टर है, याद रखना। तो यहाँ पे डिडक्टर की बात हो रही है। देखिए जो फॉर्म फर्निश होगा और फॉर्म मिलेगा वो किसको मिलेगा, पेई को मिलेगा, मतलब डिडक्टी को मिलेगा। लेकिन आप जब क्वार्टरली रिटर्न की बात करते हैं तो क्वार्टरली रिटर्न कौन भरता है, तो जनरली डिडक्टर बढ़ता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म नंबर 24 Q, 27 Q, 26 Q किसके लिए है, डिडक्टर के लिए। देखिए डिडक्टी तो क्या है, उसको 26 ए एस चाहिए, जिससे एक तरीके से जो भी उसका TDS कटा है, किन किन एम्प्लॉयर ने, किस किस पर्सन ने TDS काटा है, जनरली वो उसको पता चल जाएगा 26 ए एस के थ्रू। तो आप नेट पे सर्च भी कर सकते हैं, इनकम टैक्स की साइट में भी जा सकते हैं, वहाँ पे भी जनरली क्या करोगे, आप अपना पैन नंबर ये कोट करोगे या अपनी लॉगिन आईडी ये कोट कोट करोगे तो आपको 26 ए एस दिख जाएगा, उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपका TDS कहाँ कहाँ से कटा है। फिर देखिए बोल रहा है due date of furnishing quarterly statement, तो क्या बोल रहा है, for quarter ending on thirty June बताया जुलाई, फिर सितंबर का अक्टूबर बताया मैंने आपको, दिसंबर का बताया था जनवरी और मार्च का बताया था थर्टी फर्स्ट मई। तो देखिए आप देख सकते हैं कि अभी मैंने जो आपको पार्ट बताया ये वाला, तो आप यही कवर कर लेना। जब मैं एमसीक्यूज बता रहा हूँ टोटल 40 कवर किए हैं, उसके बाद यही कवर कर लेना, यही काफ़ी होगा, आपको इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि एग्जाम में आप देखो पास्ट ईयर के क्वेश्चन देखोगे तो मोस्टली यही पूछे जा रहे हैं बार बार TDS से रिलेटेड, ठीक है। कभी आपको क्या करेगा, लिस्ट वन लिस्ट टू दे देगा, TDS के नाम दे देगा, यानी सेक्शन के नाम दे देगा और TDS की हेडिंग दे देगा, तो वो आपको मैच करनी पड़ेगी। कभी आपको क्या करेगा, फॉर्म नंबर दे देगा 16, 16A, 16B, 16C, उसको मैच करना पड़ेगा। या कभी आपको बोलेगा कि TDS on rent और जो ये सेल ऑफ प्रॉपर्टी है उसके कौन से फॉर्म नंबर है, तो आपको बताना पड़ेगा सिक्सटीन बी और सिक्सटीन सी है, इस तरीके से पूछ लेता है। इसी तरीके से आपके क्वार्टरली रिटर्न के भी पूछ सकता है, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि ट्वेंटी फोर क्यू सैलरी का है, twenty seven Q payment to non resident का है और twenty six Q other case का है, और उसमें भी इसके अलावा ट्वेंटी सिक्स क्यू बी भी है और क्यू सी भी है। इस तरीके से आपको याद रखना है। जो ट्वेंटी सिक्स क्यू बी है वो किसके केस में था आपका, जो अभी अभी हमने कवर किया, आपको ध्यान है, सेल ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड ऐसे आ रखी है। ट्वेंटी सिक्स क्यू सी किससे रिलेटेड है, TDS ऑन रेंट से रिलेटेड है, ये पार्ट आ गया। और इसका आपको पता है कि जो मैंने बताया सेल ऑफ प्रॉपर्टी उसका सिक्सटीन बी होता है और इसका सिक्सटीन सी होता है। इस तरीके से फॉर्म नंबर भी आपको याद रखना है जो पेई को मिलता है एक तरीके से। फिर देखिए क्या बोला, correction of arithmetic mistakes and adjustment of incorrect claim during computerise processing of TDS statement. वैसे तो जनरली आएगा नहीं, लेकिन फिर भी आप कवर कर सकते हो कि देखिए जब भी कंप्यूटराइज प्रोसेस होता है, आपको पता है कि आजकल तो अलग-अलग कंपनी के सॉफ्टवेयर भी आते हैं जिसका आप यूज़ कर सकते हो। बस आपको क्या करना है कि जो भी खर्चे की डिटेल है वो डाल देनी है, जो पैन नंबर ये डाल देना है पर्सन का, इसी तरीके से जो भी डिटेल्स मांगी जाएगी वो जनरली आप डाल दो, अपने आप सब कुछ क्या हो जाएगा, कैलकुलेट हो जाएगा कि कितना TDS कटेगा, कौन सा पर्सन है, वो सारी डिटेल भी अपने आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जा सकती है। इस तरीके से स्ट्रॉन्ग सॉफ्टवेयर बन गए, ठीक है, जो कि सीए जनरली यूज़ करते हैं, हम यूज़ नहीं करते लेकिन वो सीए जनरली यूज़ करते हैं। तो देखिए क्या बोला, following adjustment can be made during the computerise processing of statement of TDS. कोई अर्थमेटिकल एरर आ गया, जब भी क्या करते हैं वो एक तरीके से अपने रिटर्न सबमिट कर रहा होता है, या सीए के थ्रू, सीए क्या कर रहा होता है सॉफ्टवेयर के थ्रू रिटर्न सबमिट कर रहा होता है, तो कुछ ना कुछ एरर आते हैं, तो एरर का एडजस्टमेंट करेगा। Incorrect claim if such incorrect claim is apparent from any other information in the statement, statement मतलब रिटर्न, ठीक है। Incorrect claim apparent from any information in the statement shall mean claim which is inconsistent with the another entry of the same or some other item in such statement where rate of TDS is not in accordance with the provision of the act. देखिए TDS की रेट दस परसेंट है, गलती से पाँच परसेंट डाल दी। TDS की रेट एक परसेंट है, गलती से दो परसेंट डाल दी। इस तरीके से गलती हो सकती है, या जो भी एंट्री दूसरी की है उसके साथ वो इनकंसिस्टेंट है। आप जो नॉर्मल क्या कर रहे हो, रेंट का पेमेंट कर रहे हो, वो हो रहा है एक लाख एक लाख एक लाख, लेकिन एक बार क्या हो गया, इनकंसिस्टेंट आ गया, तो आपको बताना पड़ेगा कि रेंट चेंज हो गया। जनरली इस तरीके से रिटर्न में पता रहना चाहिए। Third, interest has to be computed on the basis of sum deductible as computed in the statement. फिर बोल रहा है fee under section two thirty four E, a fee for rupees two hundred per day is levied under section two thirty four E for late furnishing of TDS statement. कब से? From due date of furnishing of TDS statement to date of actual furnishing of TDS statement. Total fees under section two thirty four E shall not exceed total amount of TDS और TCS. Such fees has to be paid before delivering the TDS statement. तो TDS की रिटर्न को डिलीवर करने से पहले इस फीस को आपको पे कर देना है अगर लेट हो जाती है। Sum payable by the deductor should be determined after adjustment of interest and fee against the amount paid under section 200, 201, 234E and any other amount paid by way of tax, interest, fees. तो बोल रहा है कि वो कब निकलेगा, सारा का सारा इंटरेस्ट फीस का डिटरमिन किया, उसके बाद ये पता चलेगा कि डिडक्टर द्वारा कितना सम पे करना है, क्योंकि आपको पता है कि ये एक्सपेंस करने वाला है तो उसको कितना अमाउंट पे करना है। Intimation will be sent to deductor specifying his tax liability और refund due within 1 year from the end of financial year in which statement is filed. तो जिस ईयर में स्टेटमेंट फाइल किया उसके एक साल के अंदर आपको पता चल जाएगा कि आपका क्या रिफंड का प्रोसेस रहेगा, क्या टैक्स लाइबिलिटी का आपका पार्ट है। Refund due shall be granted to the deductor, वो डिडक्टर को मिल जाएगा। Consequences of failure to deduct और पे TDS टू सीजी।
Consequences of failure to deduct और पे TDS टू सीजी, ये मैंने आपको बताया हुआ है। देखो वैसे तो नॉर्मल पार्ट है कि आपको क्या करना पड़ेगा, TDS काटना पड़ेगा। चलो आपने काट दिया लेकिन गवर्नमेंट ने जमा नहीं, गवर्नमेंट में जमा नहीं कराया, तो दो चीज़ें हो गई जिसकी वजह से आप असेसी इन डिफॉल्ट हो गए। Any person who is required to deduct tax at source being an employer opt for payment of tax under section 192 1A, जहां पर आपने नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स पे जो भी टैक्स का पार्ट होता है वो खुद पे करने के लिए डिसाइड किया है कि एम्प्लॉयर खुद पे करेगा, तो वो पर्सन असेसी इन डिफॉल्ट कब होगा, जब डज not deduct और पे होल और part of the tax, such person shall be deemed to be an assessee in default. तो देखिए डिडक्ट नहीं करा, कहने का मतलब काटा ही नहीं, अपनी बुक्स में एंट्री ही नहीं करी। सीधी सी बात है, एंट्री क्या कर दी, expenses account debit to bank या पार्टी का नाम, लेकिन साथ में TDS की एंट्री नहीं करी, इसको बोलते हैं TDS काटा नहीं। और दूसरा क्या है, चलो TDS काट लिया यानी आपने टू TDS कर लिया, लेकिन उसको गवर्नमेंट में जमा नहीं कराया, TDS टू बैंक नहीं करा, इसका मतलब आपको गवर्नमेंट में क्रेडिट करना पड़ेगा, वो नहीं करा आपने। तो such person shall be deemed to be assessee in default. लेकिन देखिए वो कब असेसी इन डिफॉल्ट नहीं माना जाएगा, तो देखिए क्या होता है, एक एक्सपेंस करने वाला होता है, आपको पता है डिडक्टर, और आपको पता है कि सामने वाला कौन, कौन होता है, डिडक्टी, जिसकी इनकम पर TDS काटा जा रहा है। अगर उस डिडक्टी ने इनकम टैक्स की जो ड्यू डेट होती है, जैसे अंडर सेक्शन 139 के अकॉर्डिंग आपको पता है कि 31 जुलाई, कंपनी के केस में 30 सितंबर, ऐसे नॉर्मली आप कवर करोगे, ई फाइलिंग में तो पूरा आप देखोगे, लेकिन नॉर्मल बता रहा हूँ कि 31 जुलाई या उसके अंदर उस डिडक्टी ने अपनी रिटर्न फाइल कर दी हो। If a resident payee has filed under sorry return of income under section 139 and has included such sum in computed his total income in ROI, और जिस इनकम पर उसका TDS कटना था लेकिन काटा नहीं, ठीक है, या काट लिया लेकिन जमा नहीं कराया, वो उसने अपनी इनकम में इंक्लूड कर दिया और साथ में उस पर टैक्स भी पे कर दिया, and has paid tax on such sum, तो उस केस में डिडक्टर असेसी इन डिफॉल्ट नहीं कहलाएगा, डिडक्टर असेसी इन डिफॉल्ट नहीं कहलाएगा, क्योंकि सामने वाले डिडक्टी ने क्या कर दिया, ड्यू डेट के अंदर रिटर्न फाइल कर दी और टोटल इनकम में उस पर्टिकुलर इनकम को जिस पर उसका TDS कटता या कटने के बाद जमा होता उसको उसने इंक्लूड कर दिया और उस पर टैक्स भी पे कर दिया, तो सामने वाला जो डिडक्टर है वो डिफॉल्ट नहीं कहलाएगा, ठीक है। No penalty under section 221 if failure is due to good and sufficient reason. अगर फेलर कोई सफिशिएंट रीजन आप बता देते हो, कोई अच्छे रीजन से बता देते हो, तो उस केस में कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। फिर देखिए क्या बोल रहा है, time limit for deeming a person to be assessee in default for failure to deduct tax at source. Time limit का है कि एक पर्सन को असेसी इन डिफॉल्ट, अ, जो डिपार्टमेंट है वो मानेगा, तो ये बोल रहा है कि order under section 201 subsection 1 feeling a person, feeling नहीं है, filing a person assessee in default shall be passed at any time before 7 years from the end of financial year in which the payment is made or credit is given.
देखिए यानी आप देख सकते हैं ना कि पर्सन क्या हो गया, जैसे मैं खुद की बात कर रहा हूँ, अगर मैंने क्या कर दिया एक्सपेंसेस टू बैंक कर दिया, एक्सपेंस टू क्रेडिटर कर दिया, लेकिन मैंने TDS नहीं काटा, तो गवर्नमेंट मुझे क्या करेगी, सात साल तक में असेसी इन डिफॉल्ट मान सकती है। अगर सात साल गुजर जाते हैं उसके बाद अगर वो गवर्नमेंट कोई एक्शन नहीं लेती, देखिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, कोई भी नोटिस नहीं भेज रही, सात साल हो गए, तो उसके बाद मैं असेसी इन डिफॉल्ट नहीं कहलाऊंगा। तो मैं असेसी इन डिफॉल्ट कब कहलाऊंगा, जैसे ही सात साल है उसके अंदर, क्योंकि गवर्नमेंट उसके अंदर मुझे नोटिस दे सकती है, नोटिफिकेशन जो भी है वो इशू कर सकती है। और याद रखना कि यहाँ पे थोड़े समय मैंने अमेंडमेंट नहीं करा था, यहाँ पे रेसिडेंट ही हट चुका है, ये इफ पेई की बात कर रहा है तो पेई में रेसिडेंट भी आ गया और नॉन रेसिडेंट दोनों आ जाएंगे, पेई में रेसिडेंट भी आ गया और नॉन रेसिडेंट। और एक यहाँ पे भी हल्का सा चेंज हुआ है, तो मैं आपको क्या करूँगा, जब पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा तो उसमें कवर कर लूँगा, ऐसे जनरली कर दूंगा, क्योंकि वैसे इतनी ज़्यादा नीड नहीं है। जो चेंजेस होते हैं वो इतने ज़्यादा एन टी ए नेट के अकॉर्डिंग कवर नहीं होते हैं, क्योंकि देखिए मैं एक्स्ट्रा पार्ट कवर करा रहा हूँ, जो कि जनरली मैं बोल सकता हूँ कि देखिए सेक्शन थे और मुझे बताने थे, इसलिए मैं एक एक करके पॉइंट बता रहा हूँ। वैसे आपको इतनी ज़्यादा नीड नहीं है, अगर आपने ये भी कवर कर लिया तो काफ़ी है, इस पर्टिकुलर सेक्शन को आपको देखने की जरूरत भी नहीं थी। पर देखिए क्या बोला, no time limit is prescribed deeming a person to be assessee in default in following cases, tax has been deducted but not paid to the government. लेकिन देखिए ये जो पर्टिकुलर जो बोल रहा है, ये सेक्शन किसके लिए बोल रहा है कि ये डिडक्ट ही नहीं करा, यानी एक्सपेंसेस टू बैंक कर दिया लेकिन TDS काटा नहीं, जनरली उसके लिए सेक्शन है। अब देखिए बोल रहा है कि जहाँ पे TDS डिडक्ट कर दिया लेकिन पे नहीं करा, तो उसके लिए असेसी इन डिफॉल्ट मानने का कोई प्रोविजन ही नहीं है। यानी TDS आपने काट लिया लेकिन गवर्नमेंट में जमा नहीं कराया, तो आपकी पेनल्टी लगती रहेगी इंटरेस्ट का पार्ट। अब खुद सोचो कि अगर आपका 1.5% पर मंथ इंटरेस्ट लग रहा है तो कौन ऐसे पर मंथ का इंटरेस्ट लगवाने की कोशिश करेगा, तो वो तो जमा ही कराएगा ना गवर्नमेंट में। तो इसका मतलब आपने TDS काट लिया लेकिन गवर्नमेंट में जमा नहीं कराया, तो आप असेसी इन डिफॉल्ट नहीं कहलाओगे, ठीक है। No time limit is prescribed deeming a person to be assessee in default in following cases. नहीं, इसमें जनरली क्या बोल रहा है कि असेसी इन डिफॉल्ट होगा, लेकिन इस केस में कोई भी टाइम लिमिट जो सेवन ईयर की वो नहीं होगी। यहाँ पे मैंने थोड़ा गलत पढ़ लिया, कोई भी सेवन ईयर की टाइम लिमिट नहीं होगी ये बोल रहा है, ठीक है। तो इस केस में क्या है, चाहे दस साल भी हो गए तब भी आप असेसी इन डिफॉल्ट कहलाओगे, ऐसे बोल रहा है ये। No time limit is prescribed deeming a person to be assessee in default in following cases. इसका मतलब असेसी इन डिफॉल्ट वो कहलाएगा ही कहलाएगा, उसके इस केस में चाहे आठ साल हो जाए चाहे दस साल हो जाए, डिपार्टमेंट के पास ऑप्शन है, वो सामने वाले को नोटिस भेज सकता है, ऑर्डर भेज सकता है कि आपको TDS जमा कराना है, आपने नहीं जमा कराया, आपने काट दिया लेकिन आपने जमा नहीं कराया। Employer has failed to pay tax, क्योंकि एम्प्लॉयर ने लाइबिलिटी ली थी कि नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स पे मैं टैक्स पे करूंगा, ठीक है। Deductee is a non resident, it may not be possible to recover the tax from non resident. Deductee क्या एक नॉन रेसिडेंट है, तो उस केस में आपको पता है कि पॉसिबल नहीं कि नॉन रेसिडेंट से टैक्स रिकवर किया जा सके। तो ये पार्ट आ गया। फिर देखिए interest for delay in deduction और payment, section 201 sub section 1 A, if no tax is deducted और TDS is deducted but not paid to the government. तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि if no TDS is deducted और tax is deducted but not paid to the government, इसमें दो पॉइंट आ गए। Simple interest at the rate 1% per month और part of the month of late deduction, date on which tax should have been deducted, date on which such tax was actually deducted. तो जनरली जो ये एक परसेंट का पार्ट है ये डिडक्शन के लिए, कि अगर TDS डिडक्ट नहीं करा तो जिस डेट तक TDS डिडक्ट कर देना चाहिए था उसके अगले महीने से चालू हो जाएगा। जैसे देखिए मुझे पता है कि अगर मई में डिडक्शन करना था, मैंने नहीं करा थर्टी फर्स्ट मई तक, तो एक जून से चालू हो जाएगा। Date on which tax should have been deducted, फिर up to date on which such tax was actually deducted. अब जैसे मैंने जो टैक्स डिडक्ट करा वो करा थर्टी फर्स्ट जून को, ठीक है। अगर मैं चलो बोलता हूँ कि मैंने करा दो जुलाई को, तो उस केस में क्या हो गया, एक तो जून का महीना आ गया और जुलाई का, क्योंकि देखिए क्या बोल रहा है वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ the month, तो इसका मतलब जुलाई के दो दिन भी हो गए तो पूरा एक महीना ले लिया जाएगा। तो उस केस में आपको पता है कि वन परसेंट पर मंथ के अकॉर्डिंग दो महीने का हो गया, तो आप बोल सकते हो दो परसेंट इंटरेस्ट। अगर मान लिए मान लीजिए कि जो जैसे TDS का पार्ट था वो कितना था, पचास हज़ार का था, तो पचास हज़ार का दो परसेंट लग जाएगा। इस तरीके से देख सकते हैं। तो पचास हज़ार का दो परसेंट होता है, टू परसेंट होता है वन थाउजेंड, तो वन थाउजेंड का इंटरेस्ट लग जाएगा। ये पर्टिकुलर पार्ट बोल रखा है। और जो one point five percent per month बोल रखा है उसमें क्या बोल रखा है कि आपने जो गवर्नमेंट में जमा कराया है वो लेट जमा कराया है, मतलब TDS काट तो लिया लेकिन जमा लेट कराया। तो आपको पता है कि जो डेट होती है, जैसे आपको पता है कि जून में आपको काटना था, आपने काट लिया, लेकिन जमा आपको सात जुलाई के अंदर करना था, तो आपने सात जुलाई पे काट वो सॉरी गवर्नमेंट में जमा नहीं करा, गवर्नमेंट में आप पे नहीं करा। यहाँ पे आपको पता है कि डिडक्ट करना है और यहाँ पे आपको पता है कि क्या करना है, पे करना है, तो आपने पे नहीं करा, तो सात जुलाई हो गई। उसके बाद आठ जुलाई से date on which tax was deducted, from date on which tax was deducted up to date on which such tax is actually paid to government. तो आपको पता है कि जुलाई का पूरा मंथ आएगा, क्यों? क्योंकि ये बोल रहा है one point five percent per month और पार्ट, तो जुलाई का पूरा मंथ आएगा। मान के चलिए कि आपने उसको पे करा सितंबर में, और सितंबर में पाँच सितंबर को, तो जुलाई पूरा आएगा, अगस्त पूरा आएगा और सितंबर भी पूरा आएगा, क्योंकि ये पार्ट ऑफ the month की भी बात कर रहा है। तो one point five percent into three month के अकॉर्डिंग लग जाएगा, ठीक है। तो from date on which tax was deducted up to date on which such tax is actually paid to government, ये पार्ट आ गया। Only one mode of recovery, section two zero two, recovery of tax through deduction at source is one of the method of recovery of tax. AO can use any other prescribed method of recovery in addition to tax deducted at source. तो ये बोल रहा है कि जो रिकवरी होगी टैक्स की through deduction at source is one of the method of recovery of tax, मतलब जो सोर्स के थ्रू डिडक्ट कर दिया, कहने का मतलब जो डिडक्टर है, एक्सपेंस करने वाला है, उसने डायरेक्ट क्या कर दिया, जैसे ही at the time of payment और creating of the account of payee which is earlier TDS काट दिया, तो वो एक मोड ऑफ रिकवरी है। इसके अलावा और कोई है नहीं। AO can use any other prescribe method, कर सकता है, लेकिन जनरली क्या है वो करता नहीं है, यही मेथड होता है। Certificate for tax deducted section two zero three, तो इसमें क्या बोल रहा है, देखिए वही बात कर रहा है कि जैसे फॉर्म नंबर मैंने बताया 16, 16A, 16B, 16C, ये जनरली सर्टिफिकेट इशू करना पड़ता है डिडक्टर द्वारा डिडक्टी को। तो deductor shall issue a certificate to payee of income that tax has been deducted and specify the amount deducted, the rate at which tax has been deducted and such other prescribed particulars. तो वो फॉर्म नंबर में पता चल जाता है कि आपकी कौन सी इनकम थी जो सामने वाले डिडक्टर या एक्सपेंस करने वाले ने काटी है, यानी उस पर TDS काटा है, कितना कितना परसेंटेज का पार्ट है, या जो भी पर्टिकुलर्स रिक्वायरमेंट है वो सारी की सारी डिटेल उसमें दी हुई होगी। वैसे ही एम्प्लॉयर भी क्या करेगा, जो नॉन मॉनेटरी परक्विजिट्स पे टैक्स काटेगा, यानी टैक्स एक तरीके से गवर्नमेंट में जमा कराएगा, क्योंकि आपको पता है कि देखिए जो नॉन मॉनेटरी परक्विजिट की फैसिलिटी वो एम्प्लॉयर प्रोवाइड कर रहा है और वो TDS काटता, लेकिन आपको पता है कि जो उसका टैक्स है वो एम्प्लॉयर ही जमा करा रहा है। क्या करा रहा है, एम्प्लॉयर ही जमा करा रहा है। तो कितना टैक्स आपका पे किया गया है, टैक्स की रेट क्या आती है, या जितना भी प्रिस्क्राइब पर्टिकुलर है वो भी जनरली इसमें आ जाएंगे। फिर furnishing of statement of tax deducted, जो टैक्स डिडक्ट किया है उसका स्टेटमेंट फर्निश करना, तो आपको पता है कि जनरली एक तरीके से रिटर्न बोलते हैं इसको, TDS रिटर्न बोल सकते हो आप जब भी ये फर्निशिंग ऑफ स्टेटमेंट की बात कर रहा है। तो section 203 double A. Prescribe income, वैसे तो जनरली ये फर्निशिंग ऑफ स्टेटमेंट में 26 AS भी आ सकता है। देखिए प्रिस्क्राइब इनकम टैक्स अथॉरिटी और person authorised by such authority shall prepare and deliver to every person from whose income tax has been deducted और पेड। अच्छा, ये 26 AS की बात कर रहा है, जो मैंने आपको बताया था कि जनरली देखिए डिडक्टी को पता होना चाहिए कि उसकी कितनी इनकम पर क्या टैक्स कट रहा है, तो वो किसके थ्रू पता चल जाएगा, 26 AS के थ्रू पता चल जाएगा। तो यहाँ पे इसी की बात कर रहा है कि प्रिस्क्राइब इनकम टैक्स अथॉरिटी और person authorised by such authority shall prepare and deliver to every person from whose income tax has been deducted और पेड। तो डिडक्टी की इनकम में से टैक्स डिडक्ट किया गया है और गवर्नमेंट में जमा कराया गया है, तो उसको ये पता होना चाहिए कि कितनी इनकम पर, यानी उसकी इनकम पर कितना TDS काटा गया है, किस तरीके से काटा गया है। Such statement should specify amount of tax deducted और paid. DGIT, Director General of Income Tax, has to deliver statement of TDS in form 26 AS by 31 July of the following year. जो भी ईयर है उसकी 31 जुलाई तक एक तरीके से फॉर्म नंबर 26 AS deliver हो जाना चाहिए, जो कि सिस्टम क्या करता है, डिलीवर कर देता है। Bar against direct demand of tax from assessee, section 205। Assessee can not be asked to pay the tax on income on which tax has already been deducted. ये देखिए एक तरीके से उसकी सुरक्षा करने के लिए, सेफ्टी करने के लिए, किसकी, डिडक्टी की, यानी पेई की। देखिए पेई क्या बोल रहा है, मेरी इनकम पर तो TDS कट चुका है, मेरी इनकम पर टैक्स जो है वो डिडक्ट हो चुका है, ठीक है। अब जो पेड है वो हुआ या नहीं हुआ मुझे नहीं पता, ठीक। मेरी इनकम पर तो TDS डिडक्ट हो चुका है, जैसे मेरी 1 लाख की इनकम भी उस थी, उस पर 10% TDS काट के मुझे 90,000 मिल गए, तो जो 10,000 है वो सामने वाले एक्सपेंसेस करने वाले डिडक्टर ने काट लिया है, तो अब मैं कुछ नहीं कर सकता कि वो जमा नहीं करा रहा। अगर वो नहीं करा रहा तो आप उससे इंटरेस्ट ले लो, आप मेरे पास क्यों आ रहे हो, मेरे से क्यों दस हज़ार रुपये वापस से मांग रहे हो, मेरे से आप नहीं मांग सकते। तो एक तरीके से यहाँ पे पेई को राइट मिल रहा है कि उससे पैसा नहीं मांगा जा सकता क्योंकि उसका टैक्स डिडक्ट किया जा चुका है, उसके बाद चाहे वो जमा हो चाहे नहीं हो। If deductor has not paid tax to government, department can not recover tax from assessee. तो वो पेई से रिकवर नहीं कर सकता डिपार्टमेंट, उसको डिडक्टर से ही रिकवर करना पड़ेगा। Only the person deducting the tax shall liable to pay tax to the government. तो इसका मतलब डिडक्टर ही लाइबल होगा, डिडक्टी लाइबल नहीं होगा, क्योंकि डिडक्टी की इनकम में से टैक्स काटा जा चुका है। अब पे किया नहीं किया वो तो गवर्नमेंट को किससे देखना है, डिडक्टर से ही देखना है, ना कि डिडक्टी से। फिर देखिए क्या बोला, furnishing of statements in respect of payment of interest to resident without deduction of tax. देखिए जनरली जो ये प्रोविजन है ये आप देखोगे तो ये किसकी बात कर रहा है, वो 194 ए की बात कर रहा है। तो 194 ए में जनरली मैंने आपको बताया था जो बैंकिंग कंपनी, कोऑपरेटिव सोसाइटी या जो पब्लिक कंपनी है वो क्या करती है, जो एफ डी वेफ डी हो गई उस पर इंटरेस्ट का पे करती है, आपको पता है। तो अगर वो चालीस हज़ार से ज़्यादा नहीं हो रहा है, पाँच पाँच हज़ार से ज़्यादा नहीं हो रहा, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, उसको एक स्टेटमेंट फर्निश करना पड़ेगा। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि every banking company, cooperative society या public company shall prepare prescribed statement if it is responsible for paying interest under section 194 to a resident not exceeding 40,000 and rupees 5,000 in any other case. तो समथिंग वो सेक्शन 194 ही था, एक बार वहाँ जाके देख लेना। आपको पता है कि वहाँ पे मैंने ये भी बताया था कि अगर पर्सन क्या सीनियर सिटीजन है तो 40 की जगह 50 तक की लिमिट आ जाती है कि TDS नहीं कटता, ठीक है। और अदर पर्सन के केस में देखिए सीधी सी बात है, अगर बैंक हो गई, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो गई जो कि बैंक के फॉर्म में काम कर रही है, पोस्ट ऑफिस ही हो गया, तो अगर उस पर आपने एफडी करा रखी है और आपका इंटरेस्ट का पार्ट 40 या 50 सीनियर सिटीजन के केस में, अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं हो तो 40, तो 40 से ज़्यादा बन रहा है तो TDS कटता है, ठीक है। और अगर कोई अदर पर्सन क्या कर रहा है, एफडी पर इंटरेस्ट दे रहा है, जैसे अगर मैंने किसी को लोन दे दिया, एडवांस दे दिया, तो उस पर जनरली मैं इंटरेस्ट चार्ज कर रहा हूँ, तो मेरी इनकम अगर क्या हो रही है इंटरेस्ट की पाँच हज़ार से ज़्यादा हो रही है, तब सामने वाला TDS काटेगा, तब सामने वाला TDS काटेगा। तो ये मैंने पर्टिकुलर बताया था आपको, एक बार जाके देख लेना। Such person should prepare and deliver or cause to be delivered statement within the prescribed time to the prescribed income tax authority or the person authorized by such authority. जो TDS काट रहा है डिडक्टर, उसको क्या करना पड़ेगा, स्टेटमेंट डिलीवर करना पड़ेगा इनकम टैक्स अथॉरिटी को और जो पर्सन ऑथोराइज है उसको। Such statement should be on floppy disk, magnetic disk, CD ROM etcetera, इसकी बात कर रहा है, ठीक है। फिर देखो mandatory requirement of furnishing PAN की बात कर रहा है, तो यहाँ पे देखिए रिक्वायरमेंट है पैन की, तो आपको पता है डिडक्टर और डिडक्टी को कंपलसरी अपना पैन नंबर कोट करना पड़ेगा। Both deductor and deductee have to compulsory quote PAN of the deductee in all correspondence, bill, voucher and other document exchange between them. ये होगा। In case of failure to provide PAN, देखो अगर परमानेंट अकाउंट नंबर सामने वाला प्रोवाइड नहीं कर पाता, इसका मतलब अगर डिडक्टी नहीं दे रहा, डिडक्टर तो देगा ही, क्योंकि डिडक्टर का या तो टेन होगा, आपको पता है, tax deduction and collection account number उसका होगा ही होगा, जो कि मैंने आपको बताया था टेन डिजिट का होता है, अल्फा न्यूमेरिक होता है। ये जनरली क्या होता है, जो भी TDS काटता है उसको लेना पड़ता है। किसी किसी केस में लेने की जरूरत नहीं है, जैसे आपको बताया था मैंने रेंट ऑफ इंडिविजुअल एचयूएफ जो पचास हज़ार रुपये पर मंथ से ज़्यादा का हो रहा है तो उस केस में जरूरत नहीं होती। किसी किसी केस में टेन की जरूरत नहीं होती डिडक्टर के थ्रू, लेकिन वो सामने वाले डिडक्टी से क्या करेगा, पैन नंबर तो लेगा ही लेगा, कि भाई आपकी इनकम हुई है, उसका सोर्स गवर्नमेंट को पता चलना चाहिए, तो आपको अपना पैन नंबर तो कोट करना ही पड़ेगा। अगर सामने वाला डिडक्टी पैन नंबर नहीं दे रहा तो डिडक्टर क्या करेगा, हायर रेट से काट देगा। तो हायर क्या होगा, rate prescribed in the act. अब देखो रेट प्रिस्क्राइब्ड कितनी है, दो percent. Rate in force that is rate mention in the finance act. तो मान के चलिए कि फाइनेंस एक्ट में रेट मेंशन कर रखी है, वैसे तो नॉर्मल यही रहती है, लेकिन फाइनेंस एक्ट में रेट मेंशन कर रखी है फाइव परसेंट, तो दो परसेंट या पाँच परसेंट और twenty percent which is higher. तो तभी मैं क्या बोलता हूँ कि normal tax rate, normal TDS rate या twenty percent which is higher. बार बार मैंने आपको यही बताया इस सेक्शन के अकॉर्डिंग, तो इसका मतलब ये था। Above provision is also applicable if tax payer file a declaration form number fifteen J और फिफ्टीन एच। वो ये नहीं बोल सकता कि मेरी इनकम कम है, ठीक है, या वो ये नहीं बोल सकता कि मेरे को वन नाइन्टी सेवन के अकॉर्डिंग TDS काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि मुझे एओ से सर्टिफिकेट मिल गया, लेकिन आपको पैन तो फर्निश करना ही पड़ेगा। यहाँ पे बोल रहा है पैन फर्निश करना रिक्वायर्ड है, कंपलसरी है। If PAN provided is invalid और it does not belong to deductee, it shall deem that deductee has not furnish his PAN to the deductor. अगर वो गलत पैन नंबर सबमिट कर दिया तो उस केस में माना जाएगा कि उसने पैन सबमिट किया ही नहीं है। तो मोस्टली मैंने आपको सारे प्रोविजन इसमें बता दिए। अब देखिए टीसीएस का पार्ट आ रहा है, तो आपको बताया कि वो टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स की बात करता है। इसमें जनरली क्या होता है, जो सेलर होता है वो टैक्स कलेक्ट करता है बायर से, ठीक है। अब बायर कौन होगा, याद रखना ऐसा ट्रेडर होगा जो आगे रीसेल करने का काम कर रहा है। याद रखना कि वो पर्सनली कंज्यूम नहीं कर रहा। देखिए जैसे अगर मैं बोलूँ कि अगर अल्कोहलिक लिकर एक सेलर बेच रहा है, जिस पे जो टीसीएस की रेट है वो देख लेते हैं। देखिए अल्कोहलिक लिकर पर टीसीएस की रेट है वन परसेंट फॉर ह्यूमन कंजम्पशन। तो देखिए अगर एक सेलर क्या कर रहा है, बायर को बेच रहा है और मैं खरीद रहा हूँ, तो मैं तो घर के लिए यूज़ करूँगा पर्सनल कंजम्पशन के लिए, तो उस केस में टीसीएस ये कलेक्ट नहीं करेगा, सेलर कलेक्ट नहीं करेगा। लेकिन अगर वो जो बायर है वो रीसेल कर रहा है, वो आगे क्या कर रहा है, क्लब्स में, पार्टीज़ में, इसमें बेच रहा है, तो आपको पता है कि जो बायर खरीद रहा है उसके पास लाइसेंस है, सेलर के पास तो है ही, बायर के पास भी लाइसेंस है, तभी तो वो बेचने का काम कर रहा होगा। तो वो आगे क्या कर रहा है, रीसेल करने का काम कर रहा है, तो वो एक तरीके से ट्रेडर ये हो गया। तो फिर सेलर क्या करेगा, टीसीएस कलेक्ट करेगा। मान लो दो लाख की अल्कोहलिक लिकर बेच दी, तो उसका एक परसेंट, दो लाख का एक परसेंट होता है अपना दो हज़ार रुपये। तो सामने वाला सेलर क्या करेगा, दो लाख रुपए तो कलेक्ट करेगा ही करेगा, और साथ में दो हज़ार भी कलेक्ट करेगा टीसीएस के, और उसको गवर्नमेंट में जमा करा देगा बाद में, दो लाख दो हज़ार। तो जनरली यही बात कर रहा है। देखिए यहाँ पे बोल रहा है payer is required to deduct tax at source at the prescribed rate, लेकिन यहाँ पे सेलर ऑफ सर्टेन गुड्स और service is responsible for collecting tax at source at prescribed rate. तो क्या सर्टेन गुड्स सर्विस है वो नीचे दे रखे हैं, अल्कोहलिक लिकर दे रखा है, और आपका वो दे रखा है, क्या बोलते हैं, तेंदू लीव्स दे रखे हैं, टिम्बर दे रखा है जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस से रिलेटेड है या फॉरेस्ट प्रोड्यूस से रिलेटेड नहीं है, इस तरीके से दे रखा है। स्क्रैप का पार्ट दे रखा है, मोटर व्हीकल का पार्ट दे रखा है कि अगर वो एक लिमिट क्रॉस कर लेता है दस लाख से ज़्यादा तो जनरली उस पर, यानी कार की बात कर रहा है, वो अगर बेच देता है कोई पर्सन तो टीसीएस कलेक्ट करेगा।
अब कोई पर्सन का मतलब शोरूम वाला किसको बेचेगा, कस्टमर को, जनरली यही बात करेगा। फिर देखिए tax is required to be deducted at the time of credit और payment which is earlier, however in certain cases tax is required to be deducted at the time of payment. लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, tax is required to be collected at source at the time of debit और रिसिप्ट विच इज अर्लियर। क्योंकि देखिए वहां पर आप एक्सपेंस कर रहे हो तो आपको क्रेडिट करना है पर्सन को, या आपको पे करना है, यानी टू बैंक करोगे या टू क्रेडिटर का नाम लिखोगे, यही करोगे। यहाँ पे क्या होगा, जो सेलर होगा वो बेचेगा तो वो क्या करेगा, डेटर्स अकाउंट डेबिट ये करेगा या बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि उसके पास पैसा आ रहा है तो वो debtor account debit, bank account debit, to sales ये करेगा और टू टीसीएस करेगा, टू सेल्स और टू टीसीएस। जब वो सेल करेगा तो 2 लाख लिखेगा और जो टू सीसीएस करेगा तो 2000 लिखेगा। तो टू लाख टू थाउजेंड किससे रिकवर करने हैं, डेटर से रिकवर करने हैं। In case of sale of motor vehicle tax shall be collected at the time of receipt of amount. देखिए लेकिन अगर मोटर व्हीकल बेचने का पार्ट है तो उस केस में टैक्स अमाउंट रिसिप्ट करते ही कलेक्ट कर दिया जाएगा। अब एप्लीकेबिलिटी की बात कर रहा है तो एक बार ये पढ़ लेते हैं, इसमें क्या बोल रहा है, इसको मैं हटा देता हूँ। अब देखिए क्या बोल रहा है, every seller shall collect tax from the buyer of any specified goods at the time of debiting the amount payable by the buyer to the account of the buyer और receipt of such amount from the buyer which is earlier. ये मैंने आपको बता ही दिया कि सेलर क्या कर रहा है, बायर को सेल कर रहा है, तो उस केस में क्या करेगा, वो टीसीएस कलेक्ट करेगा कब, या तो उसको वो डेबिट कर रहा है या उससे अमाउंट रिसिप्ट हो रहा है, यानी अगर वो डेटर टू सेल कर रहा है, कहने का मतलब ड्यू हो रहा है तब, या बैंक अकाउंट डेबिट सेल यानी सीधा ही उससे पैसा मिल रहा है, बिल बना, कैश इनवॉइस बना, उसमें उसने टीसीएस कलेक्ट कर लिया 2 लाख प्लस 2000, ये हो गया विच इज अर्लियर बोल रहा है। फिर देखिए second, every person who grant a lease or licence or enter into a contract or otherwise transfer any right or interest in any parking lot or toll plaza. देखिए जनरली क्या होता है, गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के पास पार्किंग के राइट होते हैं, जैसे आप देख सकते हो नगर निगम हो गए, उनके पास पार्किंग का राइट हो गया, तो उसने क्या कर दिया, पार्किंग राइट किसी कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया कि तू क्या करना, जो ये 10 रुपये 20 रुपये 30 रुपये है वो कलेक्ट करते रहना, तो वो कॉन्ट्रैक्टर को राइट दे दिया। और कॉन्ट्रैक्टर का जनरली क्या हो गया, कमीशन ये बाद में बन ही जाएगा, आपको पता है, जो भी कमीशन जितना भी वो कलेक्ट करता है उसका कमीशन मिल जाएगा और बाकी हिस्सा गवर्नमेंट के पास चले आएगा। लेकिन जो पार्किंग लॉट का राइट है वो गवर्नमेंट ने किसको दिया, कॉन्ट्रैक्टर को दिया। तो एवरी पर्सन मतलब government who grant a lease, ऐसी मान के चलिए who grant a lease or licence or enter into a contract or otherwise transfer any right or interest in any parking lot, तो उसने अपना पार्किंग लॉट गवर्नमेंट ने उस कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया ठेके पे, और जैसे मान के चलिए कि तय हुआ 5 लाख रुपए, 5 लाख रुपए में दिया, या जो भी पर्टिकुलर कमीशन मिल रहा है, जो भी पर्टिकुलर अमाउंट मिल रहा है, कॉन्ट्रैक्टर, कॉन्ट्रैक्टर क्या कर रहा है, 10 रुपये 20 रुपये टिकट लेके ले रहा है, तो जो भी टोटल अमाउंट बन रहा है उसका मान के चलिए कितना कटेगा, 2% कटेगा, मेरे को ध्यान आ रहा है इसका। टीसीएस की रेट होती है 2%, तो 2% क्या होगा, ये गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी उस 5 लाख रुपए के साथ। टोल प्लाजा हो गया, या माइन या क्वेरी एक्सक्लूडिंग माइंस और क्वेरिंग ऑफ मिनरल ऑयल, Mineral oil include petroleum, natural gas, तो इसको छोड़ के जो भी माइन क्वेरी है उसका पार्ट हो गया, वो लीज पे दे दिया। To another person other than a public sector company. देखिए पब्लिक सेक्टर कंपनी को देंगे तो टीसीएस कलेक्ट नहीं करेंगे, उसके अलावा किसी और पर्सन को देंगे तो उससे टीसीएस कलेक्ट करेंगे। For the use of such parking lot, toll plaza, mine और quarry for the purpose of business shall collect tax from the licensee और lessee at the time of वही डेबिटिंग the amount और receipt of such amount which is earlier. Normal concept है। अब देखिए मीनिंग क्या बोल रहा है, सेलर का मतलब क्या है, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट आ जाएगी, state government, local authority, statutory corporation या कोई भी अथॉरिटी जो सेंट्रल एक्ट या स्टेट एक्ट या प्रोविंशियल एक्ट यानी प्रांतीय अधिनियम उसके थ्रू रजिस्टर्ड हो, company, firm, cooperative society, individual HF आएगा, लेकिन कब, लास्ट ईयर में उसकी टैक्स ऑडिट हुई हो। अगर लास्ट ईयर में उसकी यानी इंडिविजुअल एचएफ जिसका बिजनेस है और जिसका टर्नओवर एक करोड़ से ज़्यादा है, ग्रॉस रिसिप्ट जो प्रोफेशन की बात कर रहे हो तो पचास लाख से ज़्यादा है जनरली, तब क्या होगा, टैक्स ऑडिट के दायरे में आप आ जाओगे। Buyer for specified goods other than motor car means a person who obtained in any sale by way of auction, tender और any other mode specified goods और the right to receive any such goods. देखिए बायर का मतलब क्या बोल रहा है, ऐसे पर्सन, ठीक है, ये बोल रहा है for specified goods other than motor car. Motor car की क्यों नहीं बात करता, क्योंकि देखिए मोटर कार में क्या होता है, अभी आप पढ़ोगे कि जब एक सेलर होगा, मतलब शोरूम का जो ओनर होगा, उसने अगर आपको मोटर कार बेची है और उसकी वैल्यू क्या है दस लाख से ज़्यादा है, तब जाके टीसीएस का पार्ट वो कलेक्ट करेगा। और सेलर जो, जो खरीदने वाला है वो कौन होगा, नॉर्मल कंज्यूमर होगा, क्या होगा, कंज्यूमर होगा हमारे जैसा, तब भी टीसीएस का पार्ट आ जाता है। बाकी सारे केस में तो देखिए मैंने क्या बताया कि वो रीसेलर होना चाहिए, जो भी बायर है वो क्या कर रहा है, आगे बेचने का काम कर रहा है, वो होना चाहिए। लेकिन इस केस में मोटर कार में वो कंज्यूमर चल जाता है, सेलर और कंज्यूमर का रिलेशनशिप देखा जाता है, और मोटर कार जो होनी चाहिए वो दस लाख से ज़्यादा की होनी चाहिए, तब जाके टीसीएस जो सेलर कलेक्ट करेगा। लेकिन बोल रहा है कि इसके अलावा बाकी सारे बायर आ गए जो क्या कर रहा है, ऑब्टेन कर रहा है इन एनी सेल, ऑक्शन में, टेंडर में या किसी भी मोड में उसने गुड्स को खरीदा है, लेकिन ये इंक्लूड नहीं किए जाएंगे। क्या नहीं इंक्लूड किए जाएंगे बायर में, public sector company, central government, state government, embassy, high commission, legation, legation, commission, consulate and the trade representation of a foreign state and a club. देखिए सीधी सी बात है कि अगर एक सेलर क्या कर रहा है, कोई भी गुड्स या सर्विसेज दे रहा है, जैसे अल्कोहलिक लिकर बेच रहा है या कुछ भी सर्विसेज दे रहा है, स्क्रैप बेच रहा है, उसमें अगर जिसको बेच रहा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, एम्बेसी है, हाई कमीशन है, तो इनसे टीसीएस कलेक्ट नहीं किया जाएगा। क्लब है उससे भी टीसीएस कलेक्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि जो एक क्लब है वो अगर अल्कोहलिक लिकर खरीद रहा है या कोई भी प्रोडक्ट खरीद रहा है, तेंदुली खरीद रहा है, तो अपने मेंबर के लिए, मेंबर के यूज़ करने के लिए खरीद रहा है, ठीक है, तो वो आगे बेचने के लिए नहीं यूज़ कर रहे हैं। वैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट भी खरीद रहा है, स्टेट गवर्नमेंट भी खरीद रहा है, तो स्पेसिफिकली बोल दिया कि जब भी ये खरीदेंगे चाहे आगे कैसे भी यूज़ करें, लेकिन इनसे टीसीएस कलेक्ट नहीं किया जाएगा। और एक उस बायर से नहीं खरीदा टीसीएस कलेक्ट किया जाएगा जो पर्सनल कंजम्पशन के लिए इसको यूज़ कर रहा है। A buyer in the retail sale of such goods purchase by him for personal consumption.
तो बायर जिसने रिटेल सेल में खरीदा है, जैसे मेरे जैसा पर्सन, आपके जैसा पर्सन, अपन क्या करते हैं, कुछ भी चीज़ खरीदते हैं जिस पर टीसीएस का प्रोविजन है, तो कहीं अपन से टीसीएस कलेक्ट किया जाता है। जैसे मान के चलिए कि कोई पर्सन शॉप पे गया बियर की और अल्कोहलिक लिकर खरीदी, तो ये थोड़ी उससे टीसीएस कलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि वो तो पर्सनली घर के लिए यूज़ कर रहा है, ठीक है, मैरिज के लिए यूज़ कर रहा है, तो उसको पता है कि वो बेचने का काम नहीं कर रहा, वो तो क्या कर रहा है, खुद के पर्सनल कंजम्पशन के लिए यूज़ कर रहा है, तो उससे टीसीएस कलेक्ट नहीं किया जाएगा। Buyer in case of motor car means a person who obtain in any sale motor car but does not include the central government, state government, embassy, high commission, same आ गया, लोकल अथॉरिटी और public sector company which is engage in the business of carrying passenger, ये नहीं आएंगे। किसके केस में? Buyer in case of motor car means a person who obtain in any sale motor car. तो मैंने आपको बताया था कि मैं शोरूम में गया और मैंने मोटर कार खरीदी, लेकिन उस केस में आपको पता है कि देखिए ये इंक्लूड नहीं होंगे। देखिए बायर क्यों बोल रहा है इंक्लूड होंगे, या बायर क्यों बोल रहा है, क्योंकि आपको पता है कि टीसीएस लिया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है क्यों नहीं इंक्लूड होंगे, क्योंकि इनसे टीसीएस नहीं लिया जा रहा। तो central government, state government, embassy इसकी बात कर रहा है जो ऊपर पढ़ा आपने, लोकल अथॉरिटी से भी नहीं लिया जाएगा और पब्लिक सेक्टर कंपनी उससे भी टीसीएस नहीं लिया जाएगा। अगर मोटर कार बेचने का काम हो रहा है, यानी अगर आप मोटर कार खरीद रहे हो तो आप इस केस में बायर नहीं कहलाओगे और आपसे टीसीएस नहीं कलेक्ट किया जाएगा इन तीनों केसेस में। फिर स्पेसिफाइड गुड्स का मतलब क्या हो गया, alcoholic liquor, tendu leaf, timber, any forest produce, scrap, specified mineral जिसमें कोयला आ जाता है, लिग्नाइट आता है, आयरन और आ जाता है जिसको हम लोह अयस्क भी बोलते हैं हिंदी में, मोटर कार जिसकी वैल्यू क्या है दस लाख से ज़्यादा की है। तो ये मैंने आपको बताया। अब देख सकते हैं एक परसेंट है, तेंदुली पे पाँच परसेंट है, timber obtained under a forest lease two point five, other than forest lease तब भी टू पॉइंट फाइव है, एनी अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस मतलब तेंदुली को छोड़ के और टिम्बर को छोड़ के, क्योंकि देखिए तेंदुली पे पाँच परसेंट है और जो ये टिम्बर है उस पर टू पॉइंट फाइव परसेंट है, उसको छोड़ के बाकी सब पे टू पॉइंट फाइव। तो हम बोल सकते हैं कि तेंदुली को छोड़ के जितने भी फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं उस पर टू पॉइंट फाइव परसेंट ही होगा। स्क्रैप पे एक परसेंट, स्पेसिफाइड मिनरल जो कि कोल, लिग्नाइट, आयरन और की बात कर रहा है उस पर एक परसेंट, मोटर कार जिसकी वैल्यू दस लाख से ज़्यादा की है उस पर एक परसेंट, और parking lot, toll plaza, mining, quarrying जो कि अभी हमने ऊपर देखा कि गवर्नमेंट ने क्या करा, किसी कॉन्ट्रैक्टर को पार्किंग लॉट दिया और बोला कि इस पर क्या करे, पार्किंग चार्जेस कलेक्ट कर, टोल प्लाजा दिया। तो आपको बताया कि टोल प्लाजा में जाते हो तो जनरली वो प्राइवेट एजेंसी के पास होता है, तो नॉर्मली क्या करती है गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे दे देती है और क्या करती है जो भी टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ है उसका दो परसेंट कलेक्ट कर लेगी टीसीएस के फॉर्म में भी, किससे, उन कॉन्ट्रैक्टर से, ठीक है। However, where the purchaser or licensee or lessee is a non-resident, non-corporate assessee or non-domestic company, then surcharge if any applicable, health and education cess is also required to be deducted along with aforesaid rate. तो क्या बोल रहा है इस केस में क्या हो जाएगा, सरचार्ज भी जुड़ जाएगा, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी जुड़ जाएगा। जब बायर कौन होंगे, अगर कोई नॉन रेसिडेंट है, नॉन कॉर्पोरेट असेसी है, नॉन डोमेस्टिक कंपनी है, मतलब कहने का मतलब कोई फॉरेन कंपनी हो गई।
ठीक है, कोई फॉरेन पर्सन हो गया, फॉरेन सिटीजन हो गया, कोई फॉरेन हो गया जो नॉन कॉर्पोरेट असेसी है, जो ज़रूरी नहीं है कि कोई कंपनी हो, तो कंपनी भी आ गई और इसके अलावा अदर सिटीजन भी आ गए, तो वो सारे के सारे फॉरेन कंपनी से रिलेटेड या फॉरेन सिटीजन से रिलेटेड पर्सन आ गए। Scrap means waste and scrap from the manufacture और mechanical working of material which is definitely not usable as such because of breakage, cutting up, wear and other reason. देखो स्क्रैप आपको पता ही है क्या होता है, वेस्ट होते हैं, तो इसमें समझाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे बोला requirement to furnish PAN by collectee. देखिए सीधी सी बात है, एक होगा कलेक्टर, कलेक्टर कौन होगा? जो टीसीएस कलेक्ट कर रहा है, तो हमारे केस में कलेक्टर कौन होगा? सेलर। कौन होगा? सेलर। और एक होगा कलेक्टी, जो जनरली कौन होगा? बायर। ठीक है, तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि any person paying any sum on which tax is collectible at source shall furnish his PAN to the person responsible for collecting such tax. तो इसका मतलब है कि रेस्पॉन्सिबल कौन है? सेलर, जो कि टैक्स क्या करेगा? कलेक्ट करेगा। तो कलेक्टी क्या करेगा? पैन फर्निश करेगा कलेक्टर को देगा। जैसे डायरेक्टर और डायरेक्टी के केस में डायरेक्टी को पैन नंबर देना जरूरी है, नहीं तो उसकी इनकम पर हायर रेट से टैक्स कट दिया जाता, काट दिया जाता है। वैसे ही यहाँ पे भी बोल रहा है कि हायर रेट ऑफ टैक्स लग जाएगी, लेकिन क्या लगेगी? Higher of the following rate at twice of the specified T C rate, T C S rate और at the rate of five percent. ठीक है, दोनों में से जो हायर हो, जैसे मैं ऐसे बोल सकता हूँ, कहाँ गया, जैसे ये, तो मान के चलिए कोई भी एग्जांपल लीजिए कि एक सेलर है जो पाँच परसेंट के अकॉर्डिंग क्या कर रहा है, टीसीएस कलेक्ट कर रहा है तेंदुली पे। अब जो बायर है उसने टीसीएस नहीं दी, वो सॉरी पैन नंबर नहीं दिया, पैन नंबर नहीं दिया किसने? बायर ने, खरीदने वाले ने, जिसको हम बोलेंगे कलेक्टी, जिससे क्या कर रहे हैं, टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, तो उसने नहीं दिया, तो पाँच परसेंट का डबल कितना होता है? दस परसेंट। तो दस परसेंट और पाँच परसेंट which is higher, दस परसेंट। ठीक है, वैसे मान के चलिए एक परसेंट अल्कोहलिक लिकर, बायर ने पैन नंबर नहीं दिया, बायर क्या करता है, रीसेल करने का काम करता है, बायर ने पैन नंबर नहीं दिया, तो उस केस में आपको पता है कि वन परसेंट का डबल क्या हो जाएगा, दो परसेंट, तो दो परसेंट या पाँच परसेंट which is higher, पाँच परसेंट, इस तरीके से आप देख सकते हैं twice of the specified TCS rate और at the rate of five percent which is higher, where the PAN provide is invalid और does not belong to collectee. तो ये माना जाएगा कि कलेक्टर को पैन मिला ही नहीं है, that collectee has not furnish his PAN to the collector, कि कलेक्टी ने पैन दिया ही नहीं है, ये माना जाएगा। एक्सेप्शन क्या बोल रहा है, the provision of higher rate shall not be applicable to a non resident who does not have permanent establishment in India. देखिए जो है हायर रेट का प्रोविजन है कि पाँच परसेंट लग जाएगा, आपको पता है कि एक परसेंट टी सी एस रेट थी, उसका डबल कितना हो गया, दो परसेंट, तो दो परसेंट या पाँच, पाँच परसेंट विच इज हायर. ये नॉर्मल रेसिडेंट पर्सन के केस में है, नॉन रेसिडेंट के केस में नहीं है, जिसका इंडिया में कोई भी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। देखिए परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट क्या होता है, ये जनरली आपने इंटरनेशनल टैक्सेशन में कवर किया होगा, कोई ब्रांच हो, कोई फैक्ट्री हो, कोई ऑफिस हो एटसेट्रा, ये सारा पार्ट मैंने कवर कराया था। अगर आपने नहीं देखा तो परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इंटरनेशनल टैक्सेशन में जाके देखिए, बहुत सारे पार्ट हैं जिसमें जनरली नॉर्मल आप क्या कवर करते हो कि यार कोई ब्रांच नहीं है, कोई ऑफिस नहीं है, कोई रजिस्टर्ड प्लेस नहीं है, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि उसका परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं है। अगर होगा तो क्या बोलेंगे, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है। ठीक है, तो जब नहीं होगा तो उस केस में हायर रेट का प्रोविजन लगेगा ही नहीं। फिर देखिए आपको क्या बोल रहा है, non applicability of TCS section 206C 1A, no TCS if resident buyer furnishes to the collector a declaration in writing in duplicate that goods are to be utilized for manufacturing, processing, producing article or thing or for generation of power and not for trading purpose. देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि टीसीएस के प्रोविजन कब एप्लीकेबल नहीं होंगे, कि एक सेलर था, उसने बायर को गुड्स बेचा, लेकिन जो बायर है वो जनरली ट्रेडर नहीं है, वो मैन्युफैक्चरर है। वो क्या कर रहा है, जो भी आर्टिकल खरीद रहा है, जैसे तेंदुली खरीद रहा है तो उससे कुछ और चीज़ बना रहा है। ठीक है, ऐसे हो गया। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि जब सामने वाला क्या है, आपने जितने भी ये प्रोडक्ट बोले, जैसे मान के चलो कि कोई मिनरल हो गए स्पेसिफाइड, माइन क्वेरी से निकले हुए, कोल हो गया, कोयला हो गया, तो वो कोयले को क्या कर रहा है, आगे बेचने का काम नहीं कर रहा, उसको मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज़ कर रहा है कोयले को, तो गुड्स को वो यूटिलाइज कर रहा है, तो उस केस में उसको लिख के देना पड़ेगा, no TCS if resident buyer furnishes to the collector a declaration in writing in duplicate कि मैं जो भी गुड्स यूटिलाइज कर रहा हूँ वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, प्रोसेसिंग के लिए या किसी पर्टिकुलर गुड्स को बनाने के लिए यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए मैं इसको ट्रेडिंग पर्पज के लिए यूज़ नहीं कर रहा, मैं इसको रीसेल करने के लिए यूज़ नहीं कर रहा, मैं मैन्युफैक्चरिंग में काम ले रहा हूँ, इसलिए आप टीसीएस कलेक्ट मत कीजिए, टीसीएस मत काटिए। ठीक है, तो जनरली वो सामने वाला क्या करेगा, टीसीएस नहीं कलेक्ट करेगा। Furnishing of copy of declaration within specified time, person responsible for collecting tax shall deliver one copy of declaration under section 206C 1A और CCIT, sorry to CCIT, Chief Commissioner of Income Tax और Commissioner of Income Tax on or before 7th of the month following the month in which declaration is given to him. तो ये डिक्लेरेशन कब देगा, following the month in which declaration is given to him. जब उसको डिक्लेरेशन दी तो उसकी कॉपी वो कब देगा, अगले महीने की 7 तारीख के अंदर। किसको देगा, Chief Commissioner of Income Tax को या कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स को, 7 या उससे पहले। Time limit for paying tax collected to the central government. देखिए आपको पता है कि आपने बायर से टैक्स कलेक्ट किया तो आपको क्या करना पड़ेगा, जमा कराना पड़ेगा। तो उस केस में अगर गवर्नमेंट है जो कि क्या कर रही है, सामने वाले बायर से टैक्स कलेक्ट कर रही है, अगर खुद ही गवर्नमेंट है तो उस केस में अगर बोल रहा है कि चालान प्रोड्यूस नहीं करा, चालान प्रोड्यूस नहीं करा, तो सेम डे ऑफ टीसीएस, जिस दिन टीसीएस कलेक्ट किया उसी दिन गवर्नमेंट में जमा कराना पड़ेगा। लेकिन अगर जो ये टीसीएस काटा है चालान के साथ है, tax paid accompanied by income tax challan, कि जो टीसीएस काटा है कलेक्ट किया है वो चालान के साथ है, तो उस केस में 7 days from end of the month of TCS. ठीक है, टीसीएस कलेक्ट किया, उसके बाद चालान प्रोड्यूस कर दिया, जैसे चालान प्रोड्यूस किया तो उस केस में 7 दिन का टाइम मिल जाता है, 7 days from the end of the month of TCS, जिस मंथ में टीसीएस कलेक्ट किया उसके अगले महीने की 7 तारीख तक। Other than government within 1 week from the last day of month of TCS. Government के अलावा क्या होगा, विद इन द, देखो क्या बोला, within 1 week from last day of month of TCS. तो, तो सीधी सी बात है, जैसे अगर मैं बोलता हूँ जुलाई, तो सात अगस्त with in one one week तो यही हो गया कि थर्टी फर्स्ट जुलाई तक। तो आपको पता है कि टीसीएस कब कलेक्ट किया, जुलाई में कलेक्ट किया, टीसीएस कलेक्ट किया, और उसका जो पेमेंट होगा वो कब होगा, सात अगस्त के अंदर विद इन वन वीक हो जाएगा। तो ये जनरली आपका सारा पार्ट इसमें कवर हो गया। तो देखिए वैसे तो मैं इसको दो तीन वीडियो में कवर कर रहा था, लेकिन मुझे नहीं लग रहा था कि इतने प्रोविजंस क्या है, काम क्या है, या मैं धीरे धीरे समझाऊं, क्योंकि वैसे भी आप पढ़ लोगे तो वैसे ही समझ में आ जाएंगे, कोई इतने ज़्यादा टिपिकल भी नहीं है और इतने ज़्यादा एग्जाम के लिए आप देख सकते हो काम भी नहीं आते। अगर आप इसके एमसीक्यूज़ भी देखोगे जो मैंने कवर किए हैं, तो देखो जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने फोर्टी एमसीक्यूज़ कवर किए हैं। तो इसमें जब भी आप क्वेश्चन देखोगे तो जनरली देखो TDS की रेट क्या है, ठीक है, ये TDS की रेट क्या है, कौन कौन सी, ये फॉर्म क्या आया, फिर उसके बाद जनरली ये भी फॉर्म का आया कि एनुअली है, क्वार्टरली है, हाफ ईयरली क्या है, तो वो जनरली आपको पता होना चाहिए। ये मैंने कवर कर लिया ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। फिर देखिए जनरली क्या बोलेगा, टू सेवेंटी वन सी है, पेनल्टी का अमाउंट क्या होगा, तो ये टू सेवेंटी वन सी का एक जनरली आया दिसंबर फोर्टीन में। लेकिन उसके बाद देखना कि कोई भी नॉर्मली ज़्यादातर आए नहीं है और मैंने इंपॉर्टेंट ही कवर किए हैं। तो आप देख सकते हो कि अभी रिसेंटली जो भी आ रहे हैं वो फॉर्म से रिलेटेड आ रहे हैं, सर्टिफिकेट से रिलेटेड आ रहे हैं, या एक पर्टिकुलर परसेंटेज दे देगा और हेडिंग दे देगा। तो आपको बस क्या करना है, मैच करना है, जो भी मिसमैच पार्ट है उसको आपको मैच करना पड़ेगा, ठीक। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए thank you. और हाँ, अगली वीडियो में आपका क्या आ जाएंगे, इसके एमसीक्यूज़ का पार्ट कवर हो जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you.